जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। मैं aditya ranjan आप सभी का तहे दिल से यहाँ स्वागत करता हूँ। हाल फिलहाल में हमारे cgl mains का पेपर हुआ है और वो हुआ है हमारा 26 अक्टूबर 2023 को। बच्चों ने इसको काफ़ी ज़्यादा टफ बताया और एक तरीके से ये भी कहा कि इसमें जो क्वेश्चंस आए थे वो कैलकुलेटिव आए थे। हालांकि मुझे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव नहीं लगे। हो सकता है कि टाइम लिमिट के अंदर मैं आपको क्वेश्चन जो है वो कैलकुलेटिव लग रहा हो, क्योंकि क्या होता है कि शुरू के अगर दो तीन सवाल ही हमें थोड़ा सा टफ मिल जाते हैं तो उसके बाद ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा पेपर ही कैलकुलेटिव है। तो चलिए एक बार पूरे पेपर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं वाकई में क्या हमारा पेपर कैलकुलेटिव था, टाइम टेकिंग था, टफ था, या कुछ ऐसा मेरे भाई ऐसा पूछ लिया गया जो कैट और ओलंपियाड और कहाँ कहाँ के शीट से थे, या फिर मेरे भाई खुद अपने मेंस के बैच के शीट के थे। सारी बातें जो है यहाँ पर हो जाएंगी, क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि जब आंसर किया जाएगा तो उसके बाद यहाँ पर तब हम आपको बताएंगे, ताकि ऑप्शंस का भी काफ़ी ज़्यादा सहारा मिलेगा और वो एक एग्जैक्ट एनालिसिस हो पाएगी कि हाँ हम उस पेपर में विद इन टाइम यहाँ पर ऑप्शन का भी इस्तेमाल करके कई सारे सवालों को हम कर सकते थे। क्योंकि देखो जो पेपर होता है यहाँ पर उसमें मेरे भाई ऑप्शंस का एक बहुत बड़ा रोल हो जाता है। हम ऐसे एनालिसिस के दौरान में ऑप्शंस को नेग्लेक्ट करके चलते हैं, लेकिन वो एक बहुत बड़ी गलती होती है। ठीक है, तो यहाँ पर एज अ स्टूडेंट की तरह अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो किस तरीके से हम पेपर को अटेम्प्ट कर सकते थे, क्या कर सकते थे, वो सारी बातें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला सवाल आपका प्रोबेबिलिटी का ये आया और काफ़ी प्यारा सवाल है ये, आने वाले परीक्षाओं में ये पूछा जा सकता है। ठीक है, वेन डायग्राम का ही क्वेश्चन है हमारा और प्रोबेबिलिटी थोड़ा सा इसके अंदर मिक्सअप है। तो क्वेश्चन में बोला गया probability of A union B बराबर five upon nine, probability of A not union B not बराबर तेरह बटे सत्ताईस, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का मान हमारा ग्यारह बटे अठारह है, तो बी के प्रतिकूल संयोगना संयोगानुपात ज्ञात करिए, यानी मतलब ऑड अगेंस्ट बी, यहाँ पे ऑड अगेंस्ट इवेंट बी। तो ये पहले भी मेरे भाई जो है <clears throat> हमने आपको बता रखा है कुछ कुछ पार्ट्स यहाँ पे, आज यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले आपको छोटी सी बात तो पता ही है कि ए यूनियन बी का मान कितना होता है। तो बोलेंगे sir probability of A plus हमारा हो जाएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, और उसके बाद मेरे भाई यहाँ पर हो जाएगा minus probability of A intersection B. अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमें ए यूनियन बी का मान दिया है, उसके बाद हमें ए का मान दिया है, हमें बी का मान निकालना है। सबसे पहली बात यहाँ पर देखो तो पता क्या करना है, ऑड अगेंस्ट इवेंट बी पता करना है। Odd against B one B का मतलब यहाँ पर क्या होता है, तो इसका मतलब यहाँ पर होता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ बी नॉट, यानी बी नहीं आने की संभावना divided by probability of B आने की संभावना, हमें ये पता करना है। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ये वैल्यू पता करना है तो इसके लिए बी का मान चाहिए, और बी का मान पता करने के लिए मुझे यहाँ पर बी का मान यहीं से पता चलेगा। अब यहाँ पता करने के लिए देखो ए यूनियन बी भी दिया हुआ है, ए का मान भी दिया हुआ है, तो मुझे पहले इसकी वैल्यू पता करनी होगी। अगर ये वैल्यू पता चल गई तो बी का मान पता चल जाएगा, और बी का मान पता चल गया तो मुझे पूरा पूरा का पूरा आंसर मेरा पता चल जाएगा। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ये ए इंटरसेक्शन बी, ये हम कहाँ से लेकर आएंगे। तो ये मेरे भाई देखो ये डेटा हमारा यूटिलाइज हो गया, ये डेटा हमारा यूटिलाइज हो गया, लेकिन ये वाला डेटा यूटिलाइज नहीं हुआ है, तो हम लोग उसको यूटिलाइज करेंगे। दो बातें होती हैं जो आपको समझनी होती है यहाँ पे, और वो दो बातें क्या होती हैं, तो वो दो बातें सबसे पहली बात कि जैसे पॉइंट नंबर वन यहाँ पर कि probability of A not union B not जो होगा वो हमारा बराबर होगा one minus probability of A intersection B के, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पर अगर आप इसको उल्टा लिखना चाहो, जैसे इस साइन को बदलना चाहो तो आप ऐसा कह सकते हो probability of A not intersection B not ये बराबर हो जाएगा माइनस यहाँ पर पी ए यूनियन बी के। समझ गए मेरी बात को? साइन का खेल है यहाँ पे, अगर यहाँ यू है तो यहाँ वो यू को उल्टा कर दो, और यहाँ अगर उल्टा है तो मेरे भाई इसको यहाँ पे उल्टा कर दो। आप इस तरीके से समझ सकते हैं। फिलहाल मेरे पास यहाँ पर देखोगे तो बोलोगे सर देखो ए यूनियन बी का मान, तो ए यूनियन बी का मान सर मान कितना है तो पाँच बटे नौ है। ए का मान हमारा कितना है तो ए का मान हमारा ग्यारह बटे अठारह है, ठीक है। बी का मान हमें नहीं पता है तो चुपचाप हम बी का मान रखेंगे, और ये minus P of A intersection B ये हमें यहाँ से मिल जाएगा भाई, ठीक है। माइनस पी इंटरसेक्शन बी तो वन को इधर लेकर आ जाओ, यानी P of this minus one, तो हम क्या बोलेंगे पी ऑफ दिस ये हमारा कितना है तो बोलेंगे सर तेरह बटे सत्ताईस में से एक घटा लो, तो क्या हो जाएगा सर तेरह बटे सत्ताईस में से कितना घटा लो सर एक घटा लो। भाई यहाँ पर लाके सब का एलसीएम चौवन ले लो तुम, यहाँ पे नौ अठारह सत्ताईस एलसीएम कितना हो गया चौवन, नौ का कितना छः गुना तो ये तुम्हारा तीस हो जाएगा, अट्ठारह का तीन गुना तो माइनस तैंतीस हो जाएगा, सत्ताईस का दो गुना तो माइनस का छब्बीस हो जाएगा, और ये चौवन है तो इधर आकर तुम्हारा कितना हो जाएगा प्लस का मेरे भाई चौवन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो तीस चौवन हमारा चौरासी हो गया, और <clears throat> तुम्हारा चौरासी में से कितना चला गया ये देख लो एटी फोर, और ये छः तीन नौ तुम्हारा फिफ्टी नाइन, तो कुल मिलाकर चौरासी से तुम्हारा फिफ्टी नाइन गया तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर हो जाएगा भाई। ये किसके बराबर तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी के बराबर। अब ये बी का मान तो हमें आ चुका है, हमें आंसर क्या चाहिए ऑड अगेंस्ट बी चाहिए, तो ऑड अगेंस्ट बी चाहिए तो यहाँ पर हम आंसर में क्या बोलेंगे तो बोलेंगे सर देखो यहाँ पर ऑड अगेंस्ट बी का मतलब चौवन में ये पच्चीस बार आया है तो कितनी बार नहीं आया है तो चौवन में मेरे भाई यहाँ पर ये चौबीस बार नहीं आया है, कितनी बार नहीं आया तो चौबीस बार ये नहीं आया यहाँ पे, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हमारा क्या हो जाएगा तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हमारा हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर कितना हो जाएगा तो उनतीस हो जाएगा कि चौवन में से इसको घटा दिए तो उनतीस हो गया, और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हमारा कितना हो गया तो पच्चीस बटे हमारा चौवन हो जाएगा। तो आंसर हमारा कितना आ जाएगा तो twenty nine upon twenty five is the correct answer. कौन सा ऑप्शन है तो option number D for Devsena. बाकी इसमें छोटा सा एक और काम आप यहाँ पर कर सकते हैं, और वो यहाँ पर इतना सारा ना करके आप इसको और शॉर्ट में काम कर सकते हैं कि देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट भी पूछा है तो आप ऐसे समझ लो टोटल इवेंट आपके पास कितना है तो चौवन है, उसमें से कितनी बार आ गया तो पच्चीस बार आ गया, तो कितनी बार नहीं आया तो उनतीस बार नहीं आया, और कितनी बार में तो पच्चीस बार में, तो आप डायरेक्ट ऐसे भी आंसर दे सकते हो, इतना ज़्यादा डिवाइड करने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन होगा तो option number D for Devsena होगा भाई, सिंपल है।
ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला गया, किसी टावर के शीर्ष से 10 मीटर ऊंची बिल्डिंग का शीर्ष का अवनयन कोण 60 है। यदि टावर और बिल्डिंग के बीच की दूरी पचास रूट तीन है तो उस टावर की ऊंचाई ज्ञात करिए। From the top of a tower angle of depression of a 10 metre high building is 60 degree. तो ये टॉप ऑफ टावर है, ये 10 मीटर हाई बिल्डिंग है, और एंगल ऑफ डिप्रेशन की बात करें तो हमारा 60 है। तो बोला ना top of a tower angle of depression जो है हमारा वो हमारा कितना है, तो बोलेंगे सर ये हमारा 60 डिग्री का है। Angle of depression is equal to angle of elevation होता है, अवनयन उन्नयन के बराबर होता है, तो उतना सोचने की आवश्यकता नहीं है। दोनों के बीच में जो दूरी है हमारी वो पचास रूट तीन की दूरी है। तो क्वेश्चन में बोला गया टावर की हाइट कितनी होगी। सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, यहाँ पर देखो 60 डिग्री है तो 60 के सामने कितना होगा, तो रूट थ्री होगा, ठीक है। 60 का बेस कितना होगा, एक होगा, और यहाँ पर तो बाकी आवश्यकता ही नहीं है। मेरा यहाँ पर ये कहना है कि देखो जैसे ये जो तुम्हारा डिस्टेंस होगा वही ये भी डिस्टेंस होगा मेरे भाई, बराबर होगा। तो अगर ये पचास रूट तीन है तो यहाँ पर वन का मान कितना होगा, तो वन का मान पचास रूट तीन। अगर वन का मान पचास रूट तीन तो मेरे भाई रूट थ्री का मान पचास रूट तीन को रूट तीन से गुना करो तो डेढ़ सौ, डेढ़ सौ वो और दस ये मेरे भाई पूरा का पूरा कितना हो जाएगा एक सौ साठ, option number D for Devsena. यहाँ पे क्लियर है ये बात। यहाँ पे ये पचास रूट तीन तो पचास रूट तीन, एक का मान पचास रूट तीन तो रूट थ्री को मेरे भाई गुना करो इसको रूट थ्री के साथ डेढ़ सौ, ऊपर वाला पार्ट तुम्हारा डेढ़ सौ, नीचे वाला पार्ट दस, यानी पूरा कितना एक सौ साठ हो जाएगा। सारी बात हाइट एंड डिस्टेंस की लगभग पढ़ा चुका हूँ, कोई ऐसा क्वेश्चन मुझे देखने को मिला नहीं, एक आधा क्वेश्चन के अलावा जो आपके मेंस के बैच में नहीं था। लगभग सारी बातें हम आपको पढ़ा चुके थे। आने वाले समय में हम आपको सारा का सारा मेंस के मेरे भाई CLASS NOTES से भी हम आपको दिखा देंगे, सारे क्वेश्चंस आपके CLASS NOTES में दिए गए थे, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन में पढ़िए, the marks obtained by 15 student out of a maximum of 25 in a test are given as 13, 11, 16, 15, 18, 12, uh, 13, uh, 14, 10, 22 और 15, 21 और ऐसे करके पूरे 15 बच्चों का दिया हुआ है। इनका प्रोडक्ट ऑफ मोड बोला है। यार सबसे पहली बात बहुलक की बात करते हैं, मोड की बात करते हैं। क्या परिभाषा होती है मोड की? वो संख्या जो कई बार रिपीट हो, ठीक है, बार बार जो रिपीट होना उसको हम मोड बोलते हैं, बहुलक बोलते हैं। अपनी पैनी निगाहों से यहाँ पर देखो तो देखो यहाँ पर 15 है और मेरे भाई यहाँ पर 15 है, 15 को दो बार बोला गया है और 15 के साथ यहाँ पर 15 का देखो यहाँ एक ही मल्टीपल है, अगर 15 से करोगे तो तुम्हारा 15 और 13 आ जाएगा। तो यहाँ पर 13 की भी काउंटिंग कर लो, 13 तुम्हारा एक बार आ रखा है, 13 तुम्हारा दो बार आ रखा है। तो ऐसा है भाई यहाँ पर कि 15 तुम्हारे दो बार आए हैं, 13 तुम्हारे दो बार आए हैं, यानी अगर कोई संख्या बराबर मात्रा में रिपीट होती है, 15 भी दो बार आया है, 13 भी दो बार आया है, तो ये दोनों इसकी बहुलक कहलाएंगी। और क्वेश्चन में बोला है दोनों बहुलकों का गुणनफल ज्ञात करो, तो 13 इंटू पंद्रह हमारा कितना हो जाएगा 195, क्योंकि 5 का यहाँ पर एक ही मल्टीपल है जो 13 के साथ कंबाइन कर रहा है, क्योंकि 5 को और संख्या के साथ मल्टीप्लाई करने पर यूनिट डिजिट हमारा 5 ही होगा, तो ये हमारा एक सौ पंचानवे हो गया।
ठीक है, आ जाइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। टाइम एंड वर्क का एक बहुत ही हैवी सवाल, बहुत ही आसान तरीके से हम इसे कर सकते थे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। ए और बी मिलकर किसी कार्य को साढ़े बारह दिनों में करते हैं, तो अगर हम बात करते हैं साढ़े बारह दिनों में करते हैं तो हम बोलेंगे सर ये तो पच्चीस बटे दो हो गया, क्योंकि एलसीएम निकालने के लिए फ्रैक्शन में लेना ही पड़ेगा। बी और सी की अगर हम बात करते हैं तो बी और सी जो हो गया वो हमारा कितना हो गया, तो अठारह पॉइंट सात पाँच, चार गुना कर दो, क्योंकि देखो पॉइंट टू फाइव रहता है, ठीक है मेरे भाई, तो भी चार गुना करते हैं, पॉइंट फाइव रहता है तो दो गुना करते हैं, पॉइंट सेवन फाइव रहता है तो चार गुना करते हैं, अठारह जो के बहत्तर तीन पिछहत्तर बटे चार हो जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद बोला गया है ए और सी मिलकर उस कार्य को पाँच दिनों में करते हैं, ए और सी मिलकर उस कार्य को पंद्रह दिनों में करते हैं। अब एलसीएम अगर हम लेंगे यहाँ पर तो मैं बोलता हूँ कि जो तुम्हारा दिल कहे हमेशा उसका डबल लेना। जैसे दिल तुम्हारा पच्चीस पचहत्तर के हिसाब से पचहत्तर बोलेगा, बट तुम पचहत्तर मत लेना, उसका डबल लेना, क्योंकि जब संख्या यहाँ पर पेयरिंग में होती है तो बाद में आधा करने में दिक्कत आता है। तो मेरे भाई यहाँ पर आप क्या करना, पचहत्तर का डबल कितना ले लो, डेढ़ सौ ले लो, ठीक है। पच्चीस से काटोगे छः बार में तो छः इंटू दो बारह निकल जाएगा, पचहत्तर से दो बार में चार इंटू दो आठ हो जाएगा, पंद्रह से दस बार में यहाँ पर अगर हम इंडिविजुअली बात करेंगे यहाँ पर तो देखो क्वेश्चन में बोला क्या है, क्वेश्चन में बोला है कि ए और बी इतने दिनों में करते हैं, बी सी इतने दिनों में करते हैं, ए सी हमारा इतने दिनों में करते हैं, ठीक है। फिर बोला है डी को साथ लेते हुए जो कि सी की तुलना में चालीस परसेंट अधिक कुशल है, यानी डी की क्षमता सी की क्षमता से मेरे भाई चालीस परसेंट ज़्यादा है। क्या है मेरे भाई, तो चालीस परसेंट ज़्यादा है, तो ए बी सी मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में यहाँ बोला गया in how many days will A B and C together be able to complete the same job alongside D, मतलब डी के साथ मिलकर कितने दिनों में करेंगे, जहां डी की क्षमता चालीस परसेंट ज़्यादा है। हम एक बार अगर सबको जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा two into A plus B plus C, और यहाँ अगर बात करेंगे बारह आठ बीस दस तीस यहाँ पे, तो यानी सबकी क्षमता हमारी कितनी हो जाएगी, तो पंद्रह हो जाएगी। पहले तो यहाँ पर सी की क्षमता निकालो, तो देखो इसमें से ए और बी को घटा दो, यहाँ पर इसमें से घटा दो पहले को, ए से ए खत्म, बी से बी खत्म, तो सी का मान कितना आ गया, तो सी का मान हमारा पंद्रह में से बारह हमारा तीन आ गया। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है D who is only forty percent as efficient as C, D की क्षमता सिर्फ चालीस परसेंट है सी की क्षमता के, तो चालीस परसेंट का मतलब इसका चालीस परसेंट चार तीन के बारह वन पॉइंट टू आ जाएगा। अब यदि सारे मिलकर उस काम को करेंगे तो कितने दिनों में करेंगे, तो सारे मिलकर उस काम को करेंगे तो हम बोलेंगे सर टोटल वर्क हमारा कितना है, तो देखो सर टोटल वर्क हमारा हो गया डेढ़ सौ, और यहाँ पर सबको मिलकर काम करना है तो पंद्रह प्लस वन पॉइंट टू यानी सोलह पॉइंट टू यानी इतना हो जाएगा हमारा दस के करीब में। अगर हम काटते हैं तो हम बोलेंगे देखो जैसे तीन से कटेगा हमारा पाँच बार में और चार बार में चौवन हो गया, और तीन से तुम्हारा कट जाएगा पचास बार में, चौवन तुम्हारा मेरे भाई दो से कटेगा सत्ताईस बार में यहाँ पर, और दो से तुम्हारा कटेगा मतलब कितनी पच्चीस बार में, ढाई सौ बटे सत्ताईस यहाँ पर, तो ये हमारा दस गुना के करीब में थोड़ा सा जाएगा, यानी सत्ताईस से हमारा कौन सा है, दो दो ऑप्शन है, नौ सत्ते तिरसठ मेरे भाई यहाँ देख लो, तो कोई बात नहीं, सत्ताईस का तुम नौ गुना देख लो यहाँ पे कितना आ जाएगा, <clears throat> चौबीस मेरे भाई। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। तो हम बोलेंगे सर यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे इसको भाग करेंगे तो नौ आ जाएगा, बचेगा हमारा सात बटे सत्ताईस। ये बिल्कुल सही उत्तर है। सत्ताईस का नौ गुना देखो, नौ दूनी अठारह, नौ सत्ते तिरसठ, यानी तुम्हारा कितना हो जाएगा टू फोर्टी थ्री अपॉन, मतलब ये सात बचेगा तो इतना हमारा करेक्ट आंसर आएगा option number D for Devsena. ठीक है, चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल एवरेज का है और बहुत ही हल्का सवाल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसमें भी आप पढ़िए। बोला गया ए बी और सी की औसत आयु 20 वर्ष है। दो वर्ष पहले ए और बी का औसत योग सी के आयु से छह वर्ष अधिक था। बी और सी का वर्तमान आयु ज्ञात करो। यानी मेरे भाई क्या है कि ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, सभी का औसत कितना था, तो सभी का औसत 20 वर्ष था। और दो वर्ष पहले अगर हम बात करते हैं ए और बी के आयु के योग का, तो वो हमारा सी के आयु के योग से छः हमारा अधिक था। यानी अगर हम बात करते हैं आज के समय सबका औसत, आज के समय अगर तीनों का औसत हमारा कितना है, बीस है मेरे भाई, तो दो वर्ष पहले सबका औसत हमारा कितना होगा, तो दो वर्ष पहले सबका औसत हमारा अठारह होगा। यानी आज के समय अगर तीनों को जोड़ने पर मेरे भाई तीनों का औसत बीस है, तो आज से दो साल पहले सबका औसत अठारह होगा। तो अगर सबका औसत अठारह होगा तो हम यहाँ पर ये बोलेंगे sir A plus B plus C की जो वैल्यू आएगी वो अठारह का तीन गुना चौवन हो जाएगा। सर औसत अठारह है तो सम चौवन होगा। क्वेश्चन में यहाँ पर बोला गया है sum of ages of A and B were six more than C, इसकी वैल्यू जो है मेरे भाई सी से छः ज़्यादा है, तो यहाँ पर हम हो जाएगा सर टू सी की वैल्यू हमारी अड़तालीस हो जाएगी सीधा का सीधा। अब बोलोगे सर नहीं समझ में आया, मुझे पता है नहीं समझ में आएगा। आप यहाँ पर सीधा कह सकते हो सर इसकी वैल्यू जो है वो सी से छः ज़्यादा है, तो सी प्लस सिक्स हमारा इतने के करीब में आ जाएगा भाई। तो हम बोलेंगे टू सी की वैल्यू हमारी अड़तालीस हो जाएगी, तो सी का मान हमारा कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। यानी आज से पीछे के समय की बात करें तो पीछे के समय सी का हमारा एज कितना है, चौबीस है, प्रेजेंट एज बोला गया है, तो यानी आगे दो साल आ जाओ तो कितना आंसर हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। ये करेक्ट आंसर है, क्योंकि ये जो हमने उनका एज लिया है ये पहले दो साल पहले वाला लिया है, दो साल पहले का ए, दो साल पहले का बी, दो साल पहले का सी जो हो गया वो हमारा चौवन हो गया। बोला गया इसकी जो वैल्यू है वो सी से ज़्यादा है, यानी छः ज़्यादा है, तो इतना सी का मान चौबीस, उस समय सी का मान चौबीस था तो प्रेजेंट में हमारा कितना होगा, छब्बीस होगा। इतना ही क्वेश्चन था, ठीक है। <clears throat> आ जाओ, the single discount is equal to a successive discount of, यार ये तो फॉर्मूले से सीधा सीधा बन जाएगा, A plus B plus C लगा लो या फिर सक्सेसिव लगा लो। बचपन में पढ़ा था यहाँ पर 20 प्लस 10 का सक्सेसिव 28 होता है, बचपन का मतलब जब आपने तैयारी शुरू की थी। तो इन दो लोगों का सक्सेसिव हो गया 28, इसको कोलैबोरेट करो 35 के साथ, तो 28 प्लस 35 माइनस अट्ठाईस इंटू पैंतीस बटे सौ। यहाँ पे अगर हम 28 और 35 को देखेंगे तो तिरसठ यही हो रहा है, 63 से वैल्यू कम होनी चाहिए और वो भी थोड़ी सी, ये 65 है ज़्यादा है, ये तो बहुत कम हो गया, मतलब यही ऑप्शन आंसर होगा। बाकी यूनिट डिजिट से अगर आप देखना चाहते हो तो आप यूनिट डिजिट से भी देख सकते हो। तो बोलोगे सर ये हमारा 63 हो गया और आपको सॉल्व ही करना है भाई तो देख लो यार, पाँच से सात बार में तुम्हारा, पाँच से बीस बार में, और चार से तुम्हारा सात बार में हो गया, चार से पाँच बार में, उनचास बटे पाँच यानी नाइन पॉइंट एट। इसमें से लगभग दस घटा दो तुम यहाँ पे तो तुम्हारा तिरपन हो जाएगा, लेकिन मेरे भाई fifty three point two correct answer आएगा। तो वही वाली बात है, आप चाहते तो मेरे भाई नॉर्मली कर सकते थे पहले ही यहीं पर आकर, और बाकी अगर आपको डेप्थ लेवल तक जाना था, लास्ट तक पता करना था, तो भाई लास्ट तक पता करो, किसी ने नहीं रोका है, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब ये सवाल मात्र एक सेकंड का था, बट वही बात होती है ना, मैंने आपको शुरू में एक वीडियो के स्टार्टिंग में एक बात बोली थी, और मैंने क्या बोला था पता है, मैंने कहा था कि मैं आंसर की का वेट कर रहा था। रीज़न भाई मैंने कई सारे पेपर दिए हैं, मैंने सिलेक्शन भी लिया है, तो मैं हमेशा इसीलिए कहता हूँ क्योंकि देखो मेरे प्री में जब जब आए हैं हमेशा फिफ्टी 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 आए हैं, और 2019 के मेंस में जो मेरा मैथ्स में मार्क्स था वो 227 स्कोर था, नॉर्मलाइज होके कितने में, 200 में यहाँ पे। तो उस बिहाफ पे मैं आपको एक छोटी सी बात बोलता हूँ कि जितना निगाह आपका सवाल पर होना चाहिए उतनी ही निगाह आपके ऑप्शन पर भी होनी चाहिए, ठीक है। कई बार क्या होता है, हम प्रेशर में बहुत गंदा परफॉर्मेंस दे देते हैं, मतलब हम अपनी शक्तियों को भूल जाते हैं वाली बात हो जाती है। आपको नॉलेज कितना है इंपॉर्टेंट कभी पेपर में ये नहीं होता है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये होता है कि वो दिन कैसा था, वो 60 मिनट कैसे थे और आप उसमें कितना परफॉर्म कर पाए। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ratio of length, breadth and height of a cuboid दिया गया है, टोटल सरफेस एरिया हमारा इतना है, तो वॉल्यूम हमारा कितना होगा। कॉमन सेंस की बात है, वॉल्यूम का मतलब length into breadth into height होता है, यानी ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, 9 का मल्टीपल, और 9 का मल्टीपल एक ही ऑप्शन है, 4500 है, खेल खत्म। क्यों जाना था भाई इतना यार, बताओ यार। अब बेसिक से भाई तुम सॉल्व कर लेना, इतना तो तुम्हें पढ़ाया है ना यहाँ पे, सिक्स एक्स थ्री एक्स और इतना लेके two into L B B H L H निकाल लो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, और six into three into two करते रहो भाई अपना। मुझे तो सीधा एक सेकंड में आंसर टिक करके पैंतालीस सौ के आगे बढ़ूंगा, क्योंकि बाकी मेरा कोई भी नौ का मल्टीपल मुझे दिखा ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन देखो, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल एबीसी है जो कि सरमाउंटेड है, और किसके ऊपर में है, तो एक स्क्वायर के ऊपर में है। तो जैसे हमारा ये एक स्क्वायर है और इसके ऊपर में हमने क्या बना दिया है, तो इसके ऊपर में हमने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल यहाँ पर बना दिया है। और क्वेश्चन में बोला गया है यहाँ पर कि an equilateral triangle ABC surmount square BCDE, तो ये हमारा हो गया BCDE करके। अब क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, तो वैल्यू ऑफ ई ए बी, मतलब यहाँ पर ये वाली रेखा। सबसे बड़ी बात यार इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो यानी यहाँ पर ये जो स्क्वायर की भुजा होगी वही ट्रायंगल की भुजा होगी। It means यहाँ पर क्या होगा, तो ये वाली भुजा और ये वाली भुजा हमारी बराबर होगी। ये नब्बे है और ये साठ है तो डेढ़ सौ हो गया, तो तुम्हारा तीस बच गया, तीस में तुम्हारा ये पंद्रह हो गया और ये कितना हो गया भाई, पंद्रह हो गया। क्वेश्चन में मेरे भाई देखो यहाँ पर कौन सा वैल्यू पूछा गया है, तो बोला गया है ई ए बी यानी पंद्रह डिग्री, तो ये तुम्हारा पंद्रह हो गया, और ए ई बी का तीन गुना, तो यहाँ पर जो है ए ई और बी का यानी इस पंद्रह का तीन गुना, तो पंद्रह का तीन गुना पैंतालीस प्लस पंद्रह यानी आंसर कितना आएगा, तो option number D for Devsena. तो कुछ इस क्वेश्चन में था नहीं दोस्त, हम इन दोनों भुजाओं को बराबर कर सकते थे और बराबर करने के बाद तब यहाँ पंद्रह का तीन गुना पैंतालीस प्लस पंद्रह यानी आंसर साठ आ जाता।
ठीक है, चलिए आ जाइए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर अगला सवाल बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, हम समझ सकते हैं, जान सकते हैं, सीख सकते हैं। क्या बोला गया? बोला गया Vipin travel one third of the distance of a journey at a speed of thirty kilometre per hour and remaining at a speed of forty kilometre per hour. यानी जो भी दूरी वो बंदा तय कर रहा है उसका एक तिहाई तीस की रफ्तार से चला है और मेरे भाई बाकी दूरी चालीस की रफ्तार से चला है। कुल मिलाकर उस व्यक्ति को बारह घंटे का समय लगता है, तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा? अब देखो ऐसे सवालों में तो बेसिक से जाओगे तो एवरेज स्पीड का तुम्हें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, या फिर मेरे भाई यहाँ पर थोड़ा सा जो पार्ट है आप एक तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो फॉर्मूले का भी, जो कि मैंने आपको बता रखा है फॉर्मूला बुक में भी, अदर जगह पर भी, बट मैं थोड़ा डिफरेंट रिकमेंड करूँगा यहाँ पे। अब जैसे यहाँ पर दो के जगह तीन हो सकता है, तीन के जगह चार हो सकता है, तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस मान लो जिसका तुम यहाँ पर एक तिहाई कर पाओ। ठीक है, जैसे जो मेरे भाई 40 और 30 का मल्टीपल हो, यानी 120 का मल्टीपल हो, और 120 का मल्टीपल होने के साथ साथ एक तिहाई करना है तो मतलब 120 का तीन गुना तुम 360 मान लो, यहाँ पे सात सात सौ बीस भी मान लो, कुछ भी मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने कहा मानो हम इतना डिस्टेंस मान लेते हैं, 360 किलोमीटर मान लेते हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है भाई। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, तो विपिन इसका एक तिहाई दूरी तय करता है, तो इसका एक तिहाई मतलब कितना, 120 किलोमीटर, तो बाकी कितना किलोमीटर बच गया मेरे भाई, तो यानी 240 किलोमीटर बच गया। अब क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, इसको कितने की रफ्तार से हम जा रहे हैं, 30 किलोमीटर प्रति घंटा, और बाकी जो बची दूरी है उसको कितने की रफ्तार से जा रहे हैं, तो 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। टोटल टाइम हमें 12 घंटा लगता है। तो मैंने कहा भाई यार टोटल टाइम 12 घंटा लगता है, तो टोटल डिस्टेंस हमारा कितना होगा। अब सही से देखेंगे तो यहाँ पर इसमें टाइम 4 घंटे का लगा, इसमें मेरे भाई टाइम 6 घंटे का, यानी कुल मिला के 10 घंटे का। बट यहाँ पर क्वेश्चन में 10 को 12 बनाया गया है, यानी अपने आप का बारह बटे दस, ठीक है। ये 10 ही मेरे भाई 12 बन गया है, यानी अपने आप का कितना बन गया, तो बारह बटे दस। अगर मेरे भाई समय इतना गुना हुआ है तो उसी तरीके से भी अपने आप का बारह बटे दस होगा, यानी बोलोगे सर तीन सौ साठ इंटू बारह बटे दस हमारा करेक्ट आंसर है। बात खत्म। बारह छक बहत्तर और बारह तेईस छत्तीस और सात तैंतालीस, कौन सा ऑप्शन आएगा, तो चार सौ बत्तीस correct answer option number D for Devsena. क्योंकि मेरा ये कहने का मतलब है कि देखो इस डिस्टेंस पर तुम्हें इतना समय लगा, बट एग्जामिनर ने कहा नहीं भाई इतना नहीं लगा इतना लगा। तो वही बात है कि जब तुम्हारा समय दोगुना होता है दूरी दोगुना हो जाती है, ठीक है, समझ रहे हो बात को लेकर। तो समय अपने आप का बारह बटे दस हुआ, तो समय अपने आप का बारह बटे दस हुआ, तो डिस्टेंस भी तुम्हारा कितना होगा, अपने आप का बारह बटे दस हो जाएगा। गेम खत्म भाई पेपर में इतना, ठीक है, इतना नहीं सोचना होता। आइए पी और क्यू का रेशियो हमारा इतना है, क्यू आर का रेशियो इतना, P plus Q, Q plus R, R plus P. ये तो यार बच्चों वाले सवाल है ना, क्योंकि देखो यार क्यू तो इसमें कॉमन है, तो यार ये मैं नहीं कराऊंगा, मतलब ठीक है कर ही लो। देखो यार क्यू यहाँ पर भी चार है और यहाँ भी क्यू चार है, तो कोई आवश्यकता है नहीं, हलवा पेपर है यार ये, ठीक है। तो तुम्हारा तीन हो गया और प्लस तुम्हारा देखो तीन प्लस चार हमारा सात हो गया, क्यू प्लस आर हमारा ग्यारह हो गया, आर प्लस पी की अगर हम बात करते हैं तो तुम्हारा तीन और सात यानी दस, सात ग्यारह दस। ये कौन सा सवाल है, ये फालतू के सवाल पूछ दे पेपर में।
ठीक है, अब यहाँ पर ये देखो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये भी हलवा सवाल है। बोला गया average of twenty five, forty six and y is eleven, what is the value of y. तीन संख्याओं का मेरे भाई औसत हमारा कितना है तो ग्यारह है, तो यानी पच्चीस और छियालीस हमारा कितना हो गया इकहत्तर जमा वाई बराबर कितना हो जाएगा तैंतीस का, वाई का मान कितना आ जाएगा माइनस अड़तीस। ये भी कोई क्वेश्चन नहीं है भाई, option number D for Devsena, game खत्म। क्योंकि तीनों संख्याओं का जो सम होगा वो औसत के तीन गुने के बराबर, तो तीनों को जोड़ना औसत का तीन गुना यानी वाई का मान कितना आएगा माइनस अड़तीस हो जाएगा। ठीक है, अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर बारह हमारा, क्वेश्चन नंबर बारह एकदम हल्का सवाल है। ताश की एक गड्डी से प्रतिस्थापन के साथ एक के बाद एक तीन पत्ते निकाले जाते हैं। पहला पत्ता गुलाम, दूसरा पत्ता काला पत्ता और तीसरा पत्ता सम संख्या वाला पत्ता होने की प्रायिकता हमारी क्या है। Three card are drawn one after the other with a replacement from a pack of fifty from a card. What is the probability of getting the first card a jack, second card a black card and third card. इसमें जो सबसे बड़ा गेम चेंजर है ना वो एक लाइन है इसके अंदर में, और वो लाइन पता है यहाँ पर क्या है, विथ रिप्लेसमेंट। लोगों कई बार भाई आप लोगों को मैंने पढ़ाया था, आप लोगों को अगर पता होगा तो प्रोबेबिलिटी की पूरी साढ़े आठ घंटे की वीडियो हमने रिकॉर्ड करके आपके मेंस के पहले डाला था, इसी वजह से, ताकि आप उसको पढ़ के जाएं। और उसके अंदर में बहुत शानदार तरीके से हमने आपको रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट का केस समझाया था। जो हमारा मेंस का बैच था मैंने उसका नोट्स का थोड़ा रेफरेंस आप लोगों को दे रहा हूँ मैं यहाँ पे। ये आप ही लोगों का नोट्स है cgl mains का, ये जो हमारा मेंस का बैच चला था उसके अंदर में सही से पढ़िए। यहाँ देखिए क्या लिखा गया, person draw three card from a pack of fifty two with replacement, find the probability of getting all three card red. और ऐसे कर करके अलग अलग मैंने सवाल करवाए थे। रिप्लेसमेंट के केस में क्या होता है, नीचे वाला डेटा हमेशा फिल होते रहता है, सारे के सारे रेड, यानी बावन में पत्ता रेड, फिर बावन में पूरा छब्बीस, फिर बावन में पूरा छब्बीस। उसी तरीके से मेरे भाई विथ रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट भी नीचे समझाया कि जब पहला पत्ता निकाल दिया तो बावन में इक्यावन बचे, फिर निकाल दिया तो पचास बचे, यानी विदाउट रिप्लेसमेंट में नीचे वाली संख्या कम होते जाती है और ऊपर वाली भी कम होते जाती है। और विथ रिप्लेसमेंट की कहानी यहाँ पर क्या होती है, तो विथ रिप्लेसमेंट में यहाँ पर सेम ही चीज़ को बार बार रिपीट किया जाता है, आप जितना भी क्यों ना कह लो, क्योंकि रिप्लेसमेंट का मतलब जितना तुमने निकाला वापस उसके अंदर में उतना भर दिया। अब इस क्वेश्चन में मेरे भाई तीन तरह की डिमांड हमसे की गई। बोला गया पहला पत्ता जैक, दूसरा पत्ता मेरे भाई ब्लैक और तीसरा यहाँ पर इवन हो जाएगा। तो मैंने कहा कोई बात नहीं भाई, देखो बावन पत्ते हैं और बावन में हमें जैक कितने मिलेंगे, तो यहाँ पर चार जैक मिलेंगे। हर किसी के पास एक एक जैक होता है, यानी एक गुलाम तो चार गुलाम हो गए। उसके बाद ब्लैक कार्ड, तो बावन में छब्बीस कार्ड मेरे भाई ब्लैक होते हैं। और उसके बाद यहाँ पर थर्ड कार्ड इवन है, तो मेरे भाई दो चार छः आठ दस, एक मतलब सेट में तुम्हारे पाँच हो गए तो चार सेट होते हैं बीस हो जाएंगे, यानी बावन में हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा बीस हो जाएगा। छब्बीस से अगर हम काटेंगे तो दो बार में, ठीक है, दो से तुमने काट लिया यहाँ पर दस बार में भाई, चार से काट लो भाई तेरह बार में, और दो से काटो पाँच बार में और तेरह बार में, तो कुल मिलाकर पाँच बटे वन सिक्सटी नाइन जो हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। एक सेकेंड यहाँ पे ठीक है, दो से तुमने काटा पाँच बार में तो ये तुम्हारा छब्बीस हो जाएगा ना भाई, तो ये हो जाएगा पाँच बटे तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन का डबल यानी तीन सौ अड़तीस हमारा करेक्ट आंसर है। Option number B for Baahubali ये सही होगा, क्योंकि ये पाँच बटे छब्बीस बार में कटेगा ना। ठीक है, तो ये हमने आप लोगों को देखा कि कैसे मेंस में ही पढ़ाया था और इनफैक्ट मैंने यूट्यूब पर भी आप लोगों के लिए पहले डाल दिया था। यूट्यूब पर जो हमारी कंप्लीट प्रोबेबिलिटी की वीडियो है, इतना अच्छा आप लोगों का रिस्पॉन्स आ रहा है, दिल खुश हो गया यार। मतलब एक एक टाइप जो भी बच्चा फॉर फ्यूचर भी प्रोबेबिलिटी पढ़ना चाहता है, कुछ मत करना भाई, सीधा सीधा यहाँ पर सर्च करना तुम प्रोबेबिलिटी बाय aditya ranjan, सीधी सीधी बात है मेरे भाई, यहाँ पर प्रोबेबिलिटी बाय aditya ranjan आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, सिंपल सी बात है। और ये प्रोबेबिलिटी की वीडियो आपको एक लाख तेरह हज़ार व्यूज़ है, इसमें बहुत डिटेल में पूरा टाइप वाइज मैंने टॉपिक वाइज पढ़ा रखा है और सब कुछ आपको यहाँ से मिल जाएगा। इनफैक्ट मैंने डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया यहाँ पर, ये पूरा मैंने टाइप वाइज आपको पढ़ा रखा है probability, introduction, terminology, definition, basic concept of permutation, combination, question based on coins, question based on dice, question based on playing card, question based on ball, miscellaneous and previous year question. कि भाई बच्चे को कहीं पर किसी प्रकार की कोई दिक्कत ही ना हो यार, अगर कोई बच्चा पढ़ना चाहता है कहीं किसी प्रकार की परेशानी ना हो और उसको यहाँ पर पूरा का पूरा टॉपिक वाइज मिल जाए, टाइमर लगाकर तरीके से पूरी वीडियो बना दी है हमने, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं बिना किसी परेशानी के, बिना किसी दिक्कत के यहाँ पे। ठीक है, कंप्लीट प्रोबेबिलिटी टाइप करेंगे आपको मिल जाएगा। और कमेंट पढ़िएगा ना, इतने प्यारे प्यारे कमेंट है उस पर, मतलब मैं आपको वीडियो भी बंद कर दिया हमने यहाँ पे। ठीक है, जब आप पढ़ोगे ना कमेंट दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि बच्चे जब पढ़ते हैं ना, मैं हमेशा कहता हूँ कि यार वो वीडियो देखा करो जिसमें मेरे भाई बच्चों के कमेंट हो, कमेंट ही बताता है यहाँ पर कि वो वीडियो अच्छा है कि नहीं है। ठीक है, व्यूज़ तो कैसे भी आ सकते हैं, किसी भी तरीके से आ सकते हैं, बट यहाँ पर जो मुझे लगता है वो कमेंट पढ़ा करो। आप एक तरीके से बच्चों का जब पूरा कमेंट पढ़ोगे ना आपको मिलेगा। आप शॉर्ट बाई यहाँ पर जाके न्यूएस्ट फर्स्ट में देखो, जो बच्चा पूरी वीडियो देखता है वो पूरा का पूरा बढ़िया तरीके से लिखता है यहाँ पर। ठीक है, sir you are the far best teacher for teaching such complex question with ease, I am preparing for C SAT, UPSC का प्रिपरेशन कर रहा है, and for these lectures will be really helpful, may God bless you abundantly and may you continue guide us all. ठीक है, तो आप इस तरीके से पढ़ सकते हैं कंप्लीट प्रोबेबिलिटी को और मन आपका भी खुश हो जाएगा। ठीक है, आज ये चलिए सवालों की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर बारह के बाद यहाँ तेरह नंबर सवाल चलते हैं। ये रिप्लेसमेंट का एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, मिश्रण का। और प्री के बैच में जो हमारा चैंपियंस बैच है उसमें मैंने एक क्वेश्चन ऐसा करवाया भी था कि हम ए के कुछ क्वांटिटी को बी में ट्रांसफर करते हैं, फिर बी के कुछ क्वांटिटी को हम ए में ट्रांसफर करते हैं, फिर ए के क्वांटिटी को हम बी में ट्रांसफर करते हैं, ट्रिपल रिप्लेसमेंट यहाँ पे। तो वही हमारा ये क्वेश्चन है कि कंटेनर ए के स्पिरिट और पानी का जो है अस्सी लीटर का मिश्रण है, वो सात और नौ के अनुपात में है। इस मिश्रण का बीस लीटर दूसरे कंटेनर बी में स्थानांतरित कर दिया जाता है, फिर कंटेनर ए में से फिर बीस लीटर पानी भर दिया जाता है और अब इस मिश्रण का बत्तीस लीटर दोबारा कंटेनर बी में स्थानांतरित कर दिया जाता है। कंटेनर बी के मिश्रण में पानी और स्पिरिट का अनुपात क्या होगा? यार इस क्वेश्चन को देखो दो तरीके से बना सकते हो। एक तो बेसिक तरीके से पूरा एक्स मान के जिसमें तुम्हारे चार से पाँच मिनट जाएँगे, और दूसरा अगर मेरे भाई थोड़ा सा कैलकुलेशन स्पीड अगर तुम्हारी अच्छी है दोस्त यहाँ पे, तो भाई यहाँ पर पूरा का पूरा यूनिट के माध्यम से बना सकते हो।
ठीक है, मैं अभी यहाँ पर सीधा मेंस वाला अप्रोच आपको बताऊंगा, थोड़ा सहना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। हमें यहाँ पर है ना एक तरफ दो दो केस को डील करना है। एक तरफ ऐसे समझ लो जैसे ये तुम्हारा कंटेनर ए है भाई यहाँ पे, और दूसरा कंटेनर आपका भाई क्या है तो बी है। आप अगर इस कंटेनर को देखेंगे तो कंटेनर ए हो गया और यहाँ पर ये आपका कंटेनर बी हो गया। कंटेनर ए में क्या है तो स्पिरिट और वाटर की अगर हम बात करते हैं तो स्पिरिट और वाटर का रेशियो सेवन और नाइन है, ठीक है, और सेवन और नाइन रेशियो है, इसमें से बीस लीटर ट्रांसफर कर दिया। तीन बातें, अगर सेवन और नाइन के रेशियो में है तो निकलेंगे वो भी सेवन और नाइन में, और जो बच जाएगा वो भी सेवन और नाइन में। तो हम बात करते हैं तो जो बच जाएगा वो सेवन और नाइन में यहाँ पे तो साठ लीटर हो जाएगा। अब यहाँ से बीस लीटर निकाल के इसमें भेजा तो इसमें बीस लीटर आया है, और जो बीस लीटर आया है वो किस रेशियो में आया है तो मैंने कहा था ना जो निकलेगा वो सेवन और नाइन में, जो बचेगा वो सेवन और नाइन में। तो जो निकला है वो किस रेशियो में, तो सेवन और नाइन के रेशियो में मेरे भाई निकला है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ जो बच गया वो भी इसमें, और जो गया है वो भी मेरे भाई इसी रेशियो में। कौन सा है तो बोला गया है सर यहाँ पर 80 लीटर ऑफ मिक्सचर स्पिरिट एंड वाटर। तो याद रखना पहले हमने स्पिरिट लिया है और बाद में हमने क्या लिया है तो वाटर लिया। हम एक साथ दोनों केस को डील करते रहेंगे, एक तरफ ए को और एक तरफ बी को यहाँ पे। फिर बोला गया 20 litre of the mixture is transfer to another container B, ठीक है। फिर then container A is filled with 20 litre of water, इसके अंदर में 20 लीटर पानी हमने भरा है। 20 लीटर हमने क्या भरा है मेरे भाई, तो हमने पानी भरा है यहाँ पे, ठीक है। ये पानी यहाँ पर इसके अंदर में आया है और वो हमने भरा है। फिर उसके बाद then 32 litre of the mixture is again transfer to container B, और फिर उसके बाद इसमें से हम 32 लीटर इसमें ट्रांसफर करते हैं। मैंने कहा ठीक है, हम ट्रांसफर भी करेंगे, हम सब कुछ करेंगे। लोगों की दिक्कत पता है क्या है, लोगों की दिक्कत यहाँ पर यह है कि वो यहाँ पर 16 यूनिट को पहले क्या करते हैं 60 लीटर, या ऐसे समझ लो 60 लीटर हमारा 16 के बराबर है। फिर उसके बाद वो सारा कन्वर्जन कर रहे होते हैं, बहुत टाइम ख़राब करते हैं, इसको लीटर में निकालते हैं, इसको लीटर में निकालते हैं, फिर उसमें 20 लीटर जोड़ते हैं, फिर रेशियो निकालते हैं। भाई मत करो इतना यार, इतना करने की आवश्यकता नहीं है, सर में दर्द मत दो अपने, ज़्यादा दुख जाएगा सर तुम्हारा, ठीक है। इतनी करने की आवश्यकता ही नहीं है भाई। इसमें से 32 लीटर ट्रांसफर करना है, तो बस यहाँ पर आपको क्या पता करना है, पता है कि यार जो 32 लीटर आया है ना, उस 32 लीटर में ये किस रेशियो में आया है। बाकी छोड़ दो यार, क्योंकि ऑप्शन आपका रेशियो में दिया गया, वैल्यू तो पूछा नहीं है। अगर हमसे ये पूछा होता कि इसके अंदर जो मात्रा प्रेजेंट है वो कितना कितना लीटर है, हम वैल्यू को कंसिडर करते हैं। रेशियो पूछा गया तो वैल्यू की आवश्यकता नहीं है, तो आवश्यकता नहीं है तो यहाँ पर किस, देखो जैसे सेवन रेशियो नाइन था तो यहाँ सेवन नाइन आया, वैसे ही यहाँ पर जो बत्तीस का जो रेशियो बनेगा फाइनल ना, मतलब जो इसका फाइनल रेशियो बनेगा वही उठकर यहाँ चला जाएगा। समझ गए बात को, क्योंकि उसी में से तो बत्तीस भेजोगे, जैसे इस साठ में से बीस भेजो, अब इस फाइनल मिश्रण में से मेरे भाई यहाँ पर बत्तीस भेजोगे, तो यानी इसका रेशियो पता करो, वो रेशियो को यहाँ पर चिपका दो।
समझ गए? अब वो रेशियो कैसे पता करोगे? तो बोलोगे सर देखो 20 लीटर पानी डाले हैं तो यानी स्पिरिट तो डाले नहीं है, नहीं डाले ना। अब सही से देखो 60 लीटर की वैल्यू 16 यूनिट, मैं यहाँ पर क्या कह रहा हूँ 60 लीटर की जो वैल्यू है तुम्हारी 16 यूनिट है दोस्त यहाँ पे। तो अगर हम 20 लीटर की बात करें तो वैल्यू कितनी होगी, ये अपने आप का एक तिहाई, तो ये भी अपने आप का एक तिहाई, यानी सोलह बटे तीन कितना हो जाएगा, तो सोलह बटे तीन, यानी मैं लीटर को यूनिट में कन्वर्ट कर रहा हूं, तो ये 20 लीटर ना हो के अगर ये यूनिट होता तो कितना होता, तो सोलह बटे तीन यूनिट होता मेरे भाई, ठीक है। अब बोलोगे सर ये हमारा सात है और ये हमारा कितना है, तो नौ प्लस सोलह बटे तीन है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये वाटर ही तो है जो ऐड हुआ है, स्पिरिट में कहाँ कोई एडिशन है। अब इसके अंदर में यार एक बात बताओ, दूध और पानी दोनों है और मैं पानी ही डालूं तो दूध की मात्रा तो उतनी ही रहनी है जितनी है, दूध कौन सा बदल जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर ये जितना था चुपचाप इसको ऐसे रहने देंगे, पानी जोड़ेंगे। नौ तिरके सत्ताईस और छः तैंतीस तैंतालीस हो गया हमारा यहाँ पे, और इंटू सात हमारा इक्कीस हो गया, रेशियो में तीन तीन हमारा खत्म। अब यही रेशियो मुझे मिल गया कि नहीं मिल गया ट्वेंटी वन फोर्टी थ्री का, यानी अगर मानो इसमें पानी जो है और दूध जो है तीन और दो के अनुपात में है, मैंने क्या किया यहाँ में से मेरे भाई मैंने कुछ गिरा दिया, तो जो गिरा वो भी तीन और दो के अनुपात में, जो बच गया वो भी तीन और दो के अनुपात में। तो उसी तरीके से हम यहाँ बात करेंगे, अगर इक्कीस तैंतालीस है तो इसमें ट्रांसफर भी होगा तो इक्कीस तैंतालीस में, और बचेगा भी तो इक्कीस तैंतालीस में। तो ट्रांसफर कर दिया हमने तो रेशियो मेरा क्या मिल गया, तो इक्कीस तैंतालीस का रेशियो हमें मिल गया। समझ में आ गया बात। अब देखो हमें दो तरह के मिश्रण मिलाने, याद करो वो क्वेश्चन, एक हमारा ये जार था, एक हमारा ये जार था, और दोनों को मिक्स करके हमें एक जार बनाना था। याद आ गया मेरे भाई। यहाँ पर एसिड वाटर का कुछ और रेशियो, एसिड वाटर का कुछ और रेशियो, और मिलाकर हमें फाइनल मिश्रण तैयार करना होता था। तो ऐसे समझ लो शुरू में इसके पास 20 लीटर क्वांटिटी आई थी जिसमें एसिड और यहाँ पर स्पिरिट का ये रेशियो था, बाद में 32 लीटर इसके पास आया जिसका ये रेशियो था। तो हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं, तो सबसे पहला यहाँ पर ये काम करते हैं, और यहाँ पर काम क्या करते हैं कि ये कितना यूनिट में है, इनका सम टोटल हम निकालते हैं। तो 9 और 7 मेरे भाई हमने कहा 16, और यहाँ पर इक्कीस तैंतालीस हमारा कितना हो गया चौंसठ। तो पहली बात यहाँ पर हम क्या करेंगे, लाइन खींचते हैं और लाइन खींच के क्वांटिटी को बराबर करते हैं। मैं और आप किसी और रेशियो में और हमें किसी और में बनाना है, तो भाई किसी और रेशियो को किसी और में बनाने के लिए पहले क्वांटिटी को बराबर किया जाता है। तो अगर हम यहाँ देखेंगे तो क्वांटिटी को बराबर करो, 16 को 4 से गुना करो, चौंसठ को 1 से गुना करो, बराबर हो गया भाई। और अब इनको देखो तो इनको किस रेशियो में ट्रांसफर करना है, तो बोलोगे सर ठीक है चार का पांच गुना चार का आठ गुना, यानी पांच और आठ के रेशियो में ट्रांसफर करना है। मैंने क्या कहा भाई, अगर तुम्हें वैल्यू चाहिए होती ना तो हम वैल्यू को लेते, हमें तो रेशियो चाहिए, इसीलिए हम वैल्यू को क्यों लेंगे, उनका रेशियो लेके चलेंगे। तो पांच और आठ मेरे भाई, तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे सर ये पांच है और ये हमारा कितना आठ है। अब इस संख्या को किससे गुना करना है, बीस से, गलती से मत करना, हम बोले थे ना इस लाइन का कोई भी डेटा इस लाइन के किसी भी डेटा को काट सकता है, तो काटो भाई यहाँ पर चार से तुम इसको कितनी बार में बकायदा काटो, दो बार में। अब जरा देखोगे तो तुम सात इंटू पाँच पैंतीस और यहाँ दो इंटू इक्कीस बयालीस, बयालीस और पैंतीस को जोड़ना मेरे भाई कितना हो जाएगा, सतहत्तर हो जाएगा तुम्हारा।
जोड़ के देख लो बयालीस पैंतीस को कितना होगा, सतहत्तर होगा। और अगर हम यहाँ बात करते हैं तो नौ पचे पैंतालीस हो गया और तैंतालीस दूनी मेरे भाई छियासी हो गया। अगर हम जोड़ेंगे यहाँ पर तो ये कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर <clears throat> ये हमारा 131 के करीब में हो जाएगा। अब सबसे बड़ी बात, मैंने आप लोगों को आपके पेपर वाले दिन रात में मैंने एक बात बोला था कि आंसर निकालने के बाद भी एक चीज़ का ध्यान रखना कि लास्ट में एग्जामिनर ये बार बार तुम्हारे साथ गेम करेगा, एसिड वाटर के जगह पर वो वाटर एसिड पूछ लेगा। शुरू में डेटा हमेशा milk water milk water milk water देते हैं और लास्ट में वाटर मिल्क पूछ लेते हैं। कहीं यहाँ तो ऐसा झोल तुम्हारे साथ नहीं हुआ। तो मेरे भाई पेपर में ऐसे में देखिए यहाँ पर शुरू में क्या बोला गया था कि mixture of spirit and water in the ratio इतना एंड इतना, स्पिरिट और वाटर, और लास्ट में मेरे भाई क्या पूछ लिया तो ratio of water to spirit पूछ लिया। यानी यहाँ तक सॉल्व करने के बाद भी गलती होने की संभावना है, यहाँ सी होने के बाद भी आप यहाँ गलती कर बैठेंगे। आपको पहले क्या बताना है वाटर, फिर क्या बताना है स्पिरिट, यानी एक सौ इकतीस सतहत्तर ऑप्शन नंबर बी। वो ऑडियो मैसेज याद है ना टेलीग्राम पर जो हमने छोड़ा था, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कॉमन सी गलतियां क्या होती हैं यार। हम इतने साल से बच्चों को देख रहे हैं सिलेक्शन लेते हुए, हमने खुद कई सारे सिलेक्शंस लिए, तो हमें पता है एग्जामिनर कहाँ पर तुम्हें फंसाएगा, कहाँ पर जाल फेंकेगा। ध्यान रखना ही छोटी छोटी बातों का। तो एक ब्यूटीफुल क्वेश्चन था, इसीलिए वक्त दिया हमने आपको समझाने के लिए, ठीक है। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या बोला गया है। किसी पार्क में एक निश्चित समय पर बंदरों और मानवों का कुल सिरों का जो संख्या और पैरों की संख्या की गिनती की गई है तो पाया गया है कि इतने सिर और इतने पैर हैं। पार्क में मेरे भाई बंदरों की संख्या ज्ञात करो। यार ये भी कोई क्वेश्चन है बताओ। मैं परसेंटेज के पहली क्लास में जो हमारी डेमो चलती है उसमें मैं पढ़ाता हूँ यहाँ पे, और आखिरी क्लास भी इसी के साथ एंड करता हूँ। कॉमन सेंस की बात है। अब यार सिरों की गिनती काउंट करें तो चौवन हो जाएगा, पैरों की गिनती काउंट करें इतना हो जाएगा। ये सिर्फ एक ऐसा सवाल नहीं, बिस्किट वाला क्वेश्चन भी बन जाता है कि यदि हम प्रत्येक बिल्ली को दो बिस्किट दें और कुत्ते को चार बिस्किट दें और उस केस में बिस्किटों की संख्या इतनी होगी, जानवरों की संख्या इतनी होगी, तो बताओ कितने कुत्ते थे और कितनी बिल्लियाँ थी। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। इनको बनाने का सबसे शानदार तरीका ये होता है कॉमन मेथड। आप ये समझ लीजिए कि पार्क में चौवन सिर हैं, ठीक है। अब यार इंसान के पास कितने पैर हैं, दो, और बंदर के पास कितने हैं, चार, यानी दो तो हर किसी के पास है ना, दो मेरे पास भी हैं, दो बंदर के पास भी हैं। तो चौवन अगर सिर हैं, यानी चौवन लोग हैं यहाँ पर, हर किसी के पास दो पैर हैं, तो चौवन का दो गुना एक सौ आठ हो गया। तो एक सौ अड़तालीस पैरों में से एक सौ आठ निकाल दीजिए, कितना बच गया, तो बोलोगे चालीस। और ये चालीस किसके पैर बचे हैं, ठीक है, मेरे तो दोनों पैर गए, इंसान जितने थे उनके दो पैर काउंट हो गए, बंदरों के चार में से दो पैर काउंट हो गए, कितने बचे, दो दो पैर एक्स्ट्रा बचे। तो ये जो बचा है वो बंदरों की वजह से बचा है। तो 40 पैर बचा है और हर बंदर का दो पैर एक्स्ट्रा हो गया, यानी बंदरों की संख्या कितनी हो गई, 20। गौर से पढ़ लो, मंकी ही तो पूछा है तब सही है मेरे भाई, अगर मंकी ना पूछ के इंसान पूछ होता तो हम क्या करते, <clears throat> चौवन में बीस घटा के चौंतीस आंसर दे देते, जो कि लोगों की <clears throat> संख्या होती। ठीक है, अब आ जाओ सिंप्लीफिकेशन का एक क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। A square minus B square के फंडामेंटल पर आधारित है, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई। देखो ए की value A square minus B square कैसे करेंगे यहाँ पर, तो बोलेंगे सर ये देखो अंठावन में से पच्चीस गया तो आपका सर तैंतीस आ जाएगा। A square minus B square क्या होता है, A minus B into A plus B, तो आप बोलेंगे सर अंठावन पच्चीस हमारा तैंतीस हो गया और ए प्लस बी की वैल्यू अगर हम बात करते हैं तो सर ये हमारा हो जाएगा एटी थ्री यहाँ पे पाँच, <coughs> ठीक है एटी थ्री हो गया। नीचे अगर हम बात करेंगे तो सेम तरीके से इसमें से अगर हम इसे डिफरेंस करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, और एक बार अगर हम जोड़ देंगे तो यहाँ पर एटी थ्री हो जाएगा। ये तो खत्म ही हो गया यार, ऐसे यहाँ पे काटोगे तो ग्यारह बटे तीन आ गया ए का मान। अगर हम बी की वैल्यू देखते हैं यहाँ पर तो बी की वैल्यू भी देख लो, छब्बीस पंद्रह तुम्हारा ग्यारह हो गया यहाँ पे, और छब्बीस पंद्रह मेरे भाई कितना हो गया तो इकतालीस भी हो गया यहाँ पे, ठीक है। नीचे अगर हम बात करेंगे तो छप्पन पंद्रह हमारा इकतालीस हो गया, छप्पन पंद्रह कितना हो गया इकसठ इकहत्तर हो गया यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा खत्म हो गया तो ये हमारा ग्यारह बटे कितना आ जाएगा, इकहत्तर आ जाएगा। अब क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया, तो बोला गया वन अपॉन बी, तो बी का उल्टा यानी कितना हो जाएगा तो इकहत्तर बटे ग्यारह में से यहाँ कितना घटाना है बीस अपॉन ए, तो यानी मेरे भाई बीस अपॉन ए, तो पहले तो ए का उल्टा कर लो, तो ए का उल्टा कर लोगे तो तीन बटे ग्यारह आएगा और मतलब यहाँ पर साठ बटे ग्यारह हो जाएगा, तो आंसर तुम्हारा कितना होगा ग्यारह बटे ग्यारह, यानी हमारा ए कट जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर आएगा। तो ये सब क्वेश्चन नहीं थे यार, नॉर्मल थे, मतलब ठीक है, हो सकता है वैसा माहौल आपके सामने बनाओ, आपने आदत जो है थोड़े आसान क्वेश्चंस पे लगा लिया हो, ठीक है। मैं कई बार कहता था यार सिक्सटी मॉक टेस्ट वाली जो हमारी किताब है उसको तुम लगाओ, उसको प्रैक्टिस करो, टाइमर लगा के लगाओ भाई, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन तो टफ आएगा। सिक्सटी मॉक टेस्ट का चैप्टर नंबर टू हमने जो है ब्रेन स्टॉर्मर इसी वजह से डाला था क्योंकि अगर विपद परिस्थिति आई तो वहाँ पर सहायक आपके लिए वहीं साबित होगा। हमने कहा भी था यार कि टाइमर लगा के तुम उस किताब को लगाओ, इस किताब को मेरे भाई तुम हल्के में मत लेके जाओ, ठीक है। अभी हमारे पास वो किताब है नहीं, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। मैंने कहा ही था कि ये जो आपकी सिक्सटी मॉक टेस्ट की किताब है ये मेंस के लिए सबसे ब्रह्मास्त्र किताब है यार, ठीक है। इसके जो लेवल ऑफ क्वेश्चन है दिमाग हिलाने वाले क्वेश्चन है। अगर आपको मेंस की तैयारी करनी है ना तो आप इससे करो। इसका chapter number two brain stormer जल्दी हिलेगा नहीं किसी से, और तीस मिनट में तो कभी बना भी नहीं पाओगे। इस लेवल का हमने टफ कंपटीशन क्यों दिया बच्चों को, ताकि कल के दिन पेपर अगर ऊपर नीचे किसी भी प्रकार का आए तो आप वहाँ पर सॉल्व कर पाएँ। कई बार क्या होता है कि आप पढ़ कितना भी लीजिए लेकिन एट the end आपकी अपनी प्रैक्टिस ही आपको पेपर में हेल्पफुल साबित की जाती है, तो आप वहाँ पर अपनी प्रैक्टिस जितनी करेंगे आपको उतना ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए क्या बोला गया है। The average weight of the first thirteen person among the fourteen person is seventy eight, the weight of the fourteenth person is thirty nine K G more than the average weight of all the fourteen person, find the weight of fourteen person. अभी एसएससी फेज इलेवन का जो क्वेश्चन हुआ है उसमें ये क्वेश्चन आया था और सीपीओ के मेंस में ये क्वेश्चन आया था। हमने यूट्यूब पर सीपीओ का मेंस करवाया था, उसमें क्वेश्चन पढ़ाया था। क्या बोला गया है देखो, ये तेरह लोगों का औसत है, ये चौदहवें व्यक्ति का औसत है और ये टोटल लोगों का औसत है। तो बोला गया कि देखो तेरह लोगों का औसत तुम्हारा कितना है तो सेवेंटी एट है। ये कुल मिला के तेरह लोगों का है मेरे भाई। ये सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति का औसत है और वो फोर्टीन्थ वाले का है, ठीक है।
क्वेश्चन में क्या बोला गया है, चौदह व्यक्तियों में से पहले तेरह का औसत इतना है, चौदहवें व्यक्ति का जो वजन है सभी चौदह व्यक्तियों के औसत से थर्टी नाइन अधिक है, यानी इनका जो भी औसत है तो उससे ये कितना ज्यादा है, तो ये हमारा थर्टी नाइन ज्यादा है। अब देखो औसत का मतलब क्या होता है, एकदम बैलेंस करना तराजू को लेकर। यहाँ पे समझ रहे हो मेरी बात को, एकदम बैलेंस चाहिए, एक परसेंट का इधर उधर नहीं चाहिए। तो अगर आप ये देखोगे तो ये औसत से थर्टी नाइन ये व्यक्ति ज्यादा है, इसका मतलब ये थर्टी नाइन कम होंगे। कॉमन सेंस की बात है ना, एक तरफ पलड़ा ज्यादा है तो मेरे भाई दूसरी तरफ कम है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। तो अगर ये थर्टी नाइन ज्यादा है तो ये थर्टी नाइन कम होगा, ये वाला ग्रुप थर्टी नाइन कम होगा। अब ये अगर थर्टी नाइन कम होगा तो यानी इसका मतलब कितना, थर्टी नाइन की कमी होगी, और कितने लोगों के कारण, तेरह लोगों के कारण, यानी हर किसी में मेरे भाई औसत से कितना कम होंगे, ये थर्टी नाइन कम होंगे, ये औसत से तीन कम होंगे, यहाँ का हर एक व्यक्ति औसत से तीन कम होगा। तो यहाँ पर मेरे भाई इतना है, इसका मतलब औसत इससे तीन ज्यादा होगा, यानी कितना होगा, एटी वन होगा। मैं कहता हूं इससे ये तीन कम है तो इससे ये तीन ज्यादा है, यानी औसत कितना होगा, एटी वन होगा। क्लियर हो गया ये बात। यहाँ पे क्वेश्चन में बोला क्या है, find the weight of fourteenth person, चौदहवें व्यक्ति का वजन कितना है, तो चौदहवें व्यक्ति का वजन एटी वन प्लस थर्टी नाइन यानी हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर एक सौ बीस करेक्ट आंसर है, option number D for Devsena. तो कैलकुलेशन तो था ही नहीं यार, सारा डेविएशन का खेल था, दिमाग लगाना था कि इससे थर्टी नाइन ज्यादा तो इससे थर्टी नाइन कम, थर्टी नाइन तेरह लोगों में बटेगा, हर व्यक्ति पे तीन की कमी, हर व्यक्ति पे तीन की कमी होने का मतलब क्या होता है बताइए, तो तीन की कमी होने का मतलब औसत से ये तीन कम है, इससे तुम तीन कम हो तो इससे ये तीन ज्यादा है, यानी एटी वन है, और eighty one plus thirty nine answer एक सौ बीस आएगा, काम खत्म हो गया भाई। ठीक है, सब कुछ पढ़ा रखा है यार, मतलब सब कुछ है, कोई ऐसा है नहीं कि जो हमने नहीं पढ़ाया। अब ये क्वेश्चन मैं जब सेंटर पे गया था, बच्चे ने कहा सर आपको पता है इतना डिसऑनेस्ट शॉपकीपर का खतरनाक क्वेश्चन है, सर टाइम बहुत लग गया। कुछ भी नहीं लगा यार, मतलब मैं बता रहा हूँ पाँच सेकंड का ये सवाल था, हलवा क्वेश्चन था यार, बस पढ़ नहीं पाए समझ नहीं पाए वो अलग बात है। अब इसमें क्या बोला कि भाई एक दुकानदार है, पढ़ो, बी ने एक थोक विक्रेता से एक सौ अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम की दर से पंद्रह के जी सेब खरीदे और जो एक किलो वजन के जगह पे यहाँ पर 950 ग्राम के वजन का उपयोग करता है। बी इन सभी सेबों को एक सौ अस्सी रुपये प्रति किलो की दर से बेचा, लेकिन एक किलो वजन के जगह साढ़े सात सौ ग्राम का वजन उपयोग किया। इस लेन देन में मेरे भाई जो है आ, <clears throat> दुकानदार के द्वारा अर्जित लाभ प्रतिशत हमारा कितना होगा। पूरे रामकथा को साइड करके हम समझाते हैं आपको। देखिए मैं हूं भाई एक मतलब मार्केट में एक तरीके से दुकानदार हूं, मैं जहां सामान खरीदने गया वहां से मैं कितने में खरीद के लेके आया, एक सौ अस्सी रुपए में। और जब मैंने उससे सामान खरीदा ना तो मेरे भाई उसने एक किलो के जगह पे साढ़े नौ सौ ग्राम मुझे चिपका दिया। वो भी बेईमान है यार, वो भी चोरी कर रहा है, मेरे से बड़ा बेईमान है वो तो। ठीक है, मैं तो ग्राहक को चिपकाता हूँ, मुझे चिपका गया यहाँ पे। ठीक है, तो उसने मुझे एक किलो के जगह साढ़े नौ सौ ग्राम दे दिया। अब मैं यहाँ पर आया, ठीक है, अब मैं यहाँ पर आया तो मुझे पता चला यार रेट बहुत महंगा हो रखा है, मैं इससे ज़्यादा बेचूंगा ना दुकान मेरी भत पिट जाएगी, बिक ही नहीं पाएगा सामान। तो हमने क्या किया कि एक सौ अस्सी में खरीदा था तो हमने एक सौ अस्सी में ही बेचा मेरे भाई, लेकिन हमने और बेईमानी की, तुमने हमें साढ़े नौ सौ ग्राम दिया, हम कस्टमर को चिपकाए हैं कितना, साढ़े सात सौ ग्राम। यही मेरा प्रॉफिट और मेरा कोई प्रॉफिट नहीं है। पैसे में तो प्रॉफिट हुआ ही नहीं यार, एक सौ अस्सी में खरीद के लाए थे, एक सौ अस्सी में बेच दिया, पैसा में प्रॉफिट हम कहाँ कमाए? जो खेल खेले हैं वजन पे खेल खेले हैं। अब वजन पे खेल कैसे खेले हैं, तो यहाँ ऐसे समझ लो ये सीपी हो गया और ये हमारा एसपी हो गया, ठीक है। हम जहाँ से लेकर आए थे वहाँ पर हमें कितना वजन मिला, साढ़े नौ सौ। हमने जब कस्टमर को दिया तो हमने दिया कितना मेरे भाई, तो यहाँ पर साढ़े सात सौ। इसको आप ऐसे समझो, जब मैं लेने गया था तो जब मैं लेने गया था तो सामने वाले व्यक्ति को मैंने पूरे हजार ग्राम के पैसे दिए थे, बट उसने मेरे भाई चिपकाए थे मुझे कितने, तो उसने मुझे साढ़े नौ सौ ग्राम चिपका दिए थे। जब मेरे भाई कस्टमर मेरे पास आया उसने मुझे पूरा का पूरा हज़ार ग्राम का पैसा दिया, लेकिन मैंने अपने जेब से कितना लगाया था, तो मैंने अपने जेब से साढ़े सात सौ ग्राम लगाए थे। इसी का तो हमें रेशियो लेना होता है, ये इसको ख़त्म करेगा, ये इसको ख़त्म करेगा, पाँच से पंद्रह बार में, पाँच से उन्नीस बार में। फाइनली बोलोगे सर पंद्रह के सामान पे उन्नीस को बेचा है, फ़ायदा कितने का, चार का, चार बटे पंद्रह इंटू सौ मेरे भाई। अब एक बटे पंद्रह तुम्हारा कितना होता है जल्दी से बताओ, तो एक बटे पंद्रह तुम्हारा हो जाएगा सिक्स पॉइंट, मतलब तुम्हारा करके आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स करके जो भी है, तो चार बटे पंद्रह कितना हो जाएगा, छब्बीस पॉइंट सिक्स सेवन तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए? एक बटे पंद्रह छः सही दो बटे तीन होता है ना, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स होता है, तो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स का चार गुना मतलब चौबीस से थोड़ा सा ज़्यादा, ये तुम्हारा इतना आंसर आएगा। तो है ही नहीं, मैं चाहता तो डायरेक्ट ये भी लिख देता साढ़े सात सौ से साढ़े नौ सौ, बट मैंने कहा नहीं समझ नहीं पाओगे उस बात को लेकर। तो समझो जब मैंने उसको पैसे दिए थे तो मैंने तो मेरे भाई पूरा का पूरा अपने जेब से मैंने दिया था कितना, हजार ग्राम का पैसा, उसने मुझे दिया साढ़े नौ सौ ग्राम का। जब मैं घर पे आया मुझे साढ़े नौ सौ मिले। अब कस्टमर मेरे पास आता है वो मुझे पूरा पैसा देता है हजार का, मैं अपने जेब से देता हूँ साढ़े सात सौ ग्राम, तो वाली बात हो जाती है यहाँ पे। तो क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, पौआ सवाल, ठीक है। <clears throat> अब ये क्वेश्चन है, एक ठोस घन जिसके प्रत्येक कोर की लंबाई 48 सेंटीमीटर है उसको पिघलाया जाता है और पिघले हुए घन से बनी तीन उपवक, तीन अवयव को एक समान ठोस घन जिसमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ है बनाया जाता है। ऐसे कितने घन प्राप्त होंगे? इसमें परफेक्ट क्यूब कौन सा दिख रहा है? ये ऑप्शन आंसर है, बात खत्म। एक सेकंड, अरे यार जब तुमसे एक बात बताओ ना, जब भी बार तुम किसी चीज को मेल्ट करके कोई चीज बना रहे हो यहाँ पर, ठीक है। अब जैसे मानो कि तुमने एक बड़ा सा सॉलिड क्यूब है और बड़ा सा सॉलिड क्यूब तुम्हारा 48 ग्राम का है, उसको मेल्ट करके तुमने बनाया है और मेल्ट करके कई सारे छोटे छोटे क्यूब्स बनाए हैं यहाँ पे, ठीक है। अब 48 सेंटीमीटर के बड़े से क्यूब को मेल्ट करके कई सारे छोटे छोटे क्यूब्स बनाए जा रहे हैं, कई सारे छोटे छोटे क्यूब्स बनाए जा रहे हैं और यहाँ पर हर क्यूब का जो वॉल्यूम है वो चौंसठ है। तो बोला गया है यहाँ पर कि how many such cube can be melted. यार मैंने आपसे कहा था क्यूब को मेल्ट करके क्यूब बना लो, सिलेंडर को मेल्ट करके सिलेंडर बना लो, स्फीयर को मेल्ट करके स्फीयर बना लो। हमेशा तुम्हारा यहाँ पर क्या होगा, तो हमेशा मेरे भाई जो नंबर ऑफ होगा वो मेरे भाई बड़े वाले क्यूब की साइड और डिवाइडेड बाई छोटे वाले क्यूब की साइड, और इसका क्या हो जाएगा, परफेक्ट क्यूब हो जाएगा।
बोलोगे ये कहाँ से आया, अभी बताते हैं। बड़े वाले का वॉल्यूम कितना होता है, ए क्यूब, छोटे वाले का वॉल्यूम कितना होता है, ए क्यूब। तो बड़े वाला जब मेरे भाई यहाँ पर टूटता है तो कई सारे छोटे छोटे यहाँ पर देता है, इसीलिए मेरे भाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ए अपॉन ए का होल क्यूब जो होगा ये तुम्हारा एन के बराबर होगा। इसलिए मैंने कहा जो भी नंबर होगा वो एक परफेक्ट क्यूब होगा, ये नहीं है, ये नहीं है, यही है। तो एक सेकंड में आंसर दे सकते थे ना। बाकी फिर भी मेथड से हम कैसे जाएंगे, तो देखो बड़े वाले का मेरे भाई भुजा कितना है, तो अड़तालीस है, छोटे वाले का हमारा वॉल्यूम चौंसठ है, तो साइड हमारा चार होगा, और चार होगा तो मेरे भाई सिंपल देखो बारह का क्यूब कितना आएगा, सत्रह सौ अट्ठाईस, option number B for Baahubali, खेल खत्म। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस नंबर सवाल देखते हैं क्या बोला है। ये तो हल्का सा क्वेश्चन है, देखो सिंपल सा क्वेश्चन है। बोला भाई यार बचपन वाली क्वेश्चन पूछ दी इन्होंने, आठवीं क्लास वाली। ठीक है, डेटा थोड़ा टफ देते मजा भी आता, सत्ताईस पैंतीस कुछ ऐसे करके देते, उनचास और संतावन देते तो मजा भी आता। अब क्वेश्चन में इन्होंने कह दिया दो पेंसिल तीन पेन की कीमत पचपन है, सात पेंसिल दो पेन की कीमत पैंसठ है, एक पेन और इसकी बताओ। तो यहाँ पर देखो पेंसिल के लिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं मेरे भाई एक्स मान लेते हैं यहाँ पे, और <clears throat> pen की कीमत या पेंसिल को क्यों मान रहे हो, एक्स वेक्स कुछ मत मानो, ठीक है, एक्स किसी का सगा नहीं होता। अब यहाँ पर क्या हो गया तो पेंसिल हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया तो मेरे भाई पेन हो गया। ठीक है, यहाँ पर कितना हो गया तो भाई <clears throat> सारी बातें हम यहाँ लिख देते हैं। ठीक है, तो ये पेंसिल हो गया और यहाँ पर आपका पेन हो गया। अगर हम बात करेंगे तो दो पेंसिल तीन पेन, कीमत कितना पचपन। उसके बाद यहाँ पर सात पेंसिल दो पेन, कीमत कितना पैंसठ। हमें क्या करना है भाई, किसी एक को बराबर करके दूसरे को खत्म करना है। तो अब ये तीन है और ये दो है, तो कॉमन सेंस की बात है, इसका दोगुना करोगे ये दोगुना हो जाएगा, तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा चार, इसका तीन गुना करोगे तीन गुना तुम्हारा हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस में से चार गया हो जाएगा सत्रह, यहाँ पर दोगुना किया तो एक सौ दस हो गया तुम्हारा, और यहाँ तीन गुना किया एक सौ पंचानवे हो गया, हो जाएगा पिचासी। सत्रह का मान पिचासी, एक का मान पाँच, यानी पेंसिल की कीमत कितनी निकल के आ गई मेरे भाई, तो पाँच निकल के आ गई। अब पेंसिल की कीमत तुम्हारी पाँच निकल के आ गई है, पेंसिल की कीमत पाँच निकल के आ गई तो दो पेंसिल की कीमत दस रुपये, यहाँ पचपन में से दस घटा गए पैंतालीस, तीन का मान पैंतालीस, एक का मान पंद्रह, पंद्रह प्लस पाँच यानी तुम्हारा आंसर कितना होगा, option number B for Baahubali. देखो क्वेश्चन समझाने वाला नहीं था, मतलब ठीक है कर सकते हो, इसमें एक्स वाई मानकर जो है बचपन में किया ही था, तो इसमें अब मुझे लगता कि आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, जो क्वेश्चन आसान है उनको मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करूंगा नहीं, हाँ जहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी वो प्रॉपर एक्सप्लेन करूंगा मैं, उसकी टेंशन मत लेना। ठीक है, बीस नंबर क्वेश्चन देखो, two pillar of equal height stand on either side of a roadway which is 150 metre wide, the point in the road between the pillar, the elevation of the pillar are x and y, ठीक है, सो that ten x बराबर two by five and ten y बराबर इतना हाइट ऑफ ईच पिलर। आसान भाषा में बात करें, देखो यहाँ पर बोला गया कि एक पोल यहाँ है, दूसरा पोल यहाँ है, और बीच में एक पॉइंट है जहाँ से दोनों को देखा गया है। ठीक है, दोनों पोल की जो हमारी हाइट है वो हमारी समान है। यहाँ से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बना है टेन थीटा, वो हमारा कितना बनेगा दो बटे पाँच, इसका टेन थीटा कितना है तीन बटे पाँच है। मेरे भाई सबसे पहली बात, जब हाइट बराबर है तो परपेंडिकुलर बराबर होंगे, और परपेंडिकुलर बराबर होंगे तो यहाँ पर इसको तीन से गुना करो और मेरे भाई इसको दो से गुना करो। जब ये तीन से होगा तो ये भी तीन से होगा, जब ये दो से होगा तो ये भी दो से होगा। ये बीच का डिस्टेंस तुम्हारा कितना बन गया, पंद्रह यूनिट, दस यूनिट, पच्चीस यूनिट, और बीच में दिया कितना है डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ मान कितने का है मेरे भाई, पच्चीस का। पता कितने का करना है, छः का, तो आंसर कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा है, सी फॉर का होना प्यार है। ठीक है, तो दो हमारे पोल दिए गए थे और बीच में एक पॉइंट था जहां से दोनों को देखना था। ठीक, यहाँ पर हाइट बराबर करना था तो दो वाले को तीन से गुना किया तो ये भी होगा, तीन वाले को दो से किया तो ये भी होगा। सिंपल सी बात है यार, यहाँ पे जो डिस्टेंस दिया गया वो दोनों का है वैल्यू, यानी पच्चीस का मान है, मान कितने का बताना है, छः का। खेल खत्म यहाँ पे। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर अगला सवाल क्या बोला गया, नंबर सिस्टम का डिविजिबिलिटी का सवाल है, बड़ा प्यारा सवाल है। रात के दो बज रहे हैं और मच्छर जो काट रहे हैं वो अलग काट रहे हैं, कोई बात नहीं, सब करेंगे बढ़िया से। ठीक है, यदि छह अंकों की संख्या हमारी ग्यारह पी नौ क्यू फोर है और जो कि चौबीस से विभाज्य है, तो यहाँ पर जो है आ, <clears throat> बोला गया है चूका अधिकतम मान संभव नहीं भाई, ये थोड़ा गड़बड़ है। यहाँ पर पी क्यू का अधिकतम मान बोला गया है, पी क्यू का अधिकतम मान जो है वो संभव ज्ञात करिए कि पी क्यू का मैक्सिमम मान कितना हो सकता है। अब यार जो संख्या 84 से डिविजिबल है, क्या तुम्हें नंबर सिस्टम में नहीं पढ़ाया भाई? प्री का बैच हो, मेंस का बैच हो, यार एक से खतरनाक डिविजिबिलिटी पढ़ाई है हमने तो। ठीक है, सात एक ग्यारह तेरह और पता नहीं कहाँ कहाँ तक हम गए थे, और जिस लेवल तक की नंबर सिस्टम में हमने बात की है ना, उसके सामने तो ये सवाल चीनी कम मतलब वो वाली बात हो गई। ठीक है कि खोदा पहाड़ निकली चूहिया, मतलब हमने इतने हाई हाई लेवल के क्वेश्चंस किए और यहाँ पर इतना हल्का सवाल आ गया, सिर्फ 24 की डिविजिबिलिटी पूछ दी इन्होंने तो। ठीक है, तो 24 हमारा क्या हो जाएगा, तो 24 की अगर हम बात करें तो वो तीन और आठ का मेरे भाई बात करता है, यानी दो ऐसी संख्या में तोड़िए जो आपस में क्या हो, को प्राइम। हमने चार और छः में क्यों नहीं तोड़ा, क्योंकि वो को प्राइम नहीं है। तो कभी भी कोई भी संख्या आती है उसको दो ऐसी में तोड़ा जाता है जो यहाँ पर क्या होती है, को प्राइम होती है। अब आठ का नियम क्या कहता है, आखिरी के तीन कटने चाहिए और यहाँ पर बड़ी से बड़ी संख्या लेनी है, तो गलती तो मत करना, सिखाएं आप लोगों को बैच में। लोग क्या करते हैं, जीरो से शुरुआत करते हैं, उनकी गलती होती है भाई ये भी तो देख लो, यहाँ पर तुम्हें ग्रेटेस्ट पॉसिबल चाहिए तो उल्टी गिनती से जाओ ना, नौ से जाओ ना यहाँ पे, तो नौ नौ चार रखोगे तो नौ अट्ठारह तुम्हारा जो है कट जाएगा, लेकिन मेरे भाई तुम्हारा चार नहीं कट पाएगा। तो यानी यहाँ पर अगर नौ रखते हैं तो ये आठ से नहीं कट पाएगा, लेकिन अगर वही हम यहाँ आठ रख लेते हैं तो नौ सौ चौरासी, नौ सौ चौरासी को आठ से काटना भाई, आठ का एक गुना आठ अट्ठारह हो गया, दो बार में सोलह और तीन बार में चौबीस, खत्म कहानी। यानी इतना कंफर्म पता चल गया कि क्यू का मान मेरे भाई कितना होगा, आठ होगा। मैंने सोची आठ की डिविजिबिलिटी देखो, लेकिन ये भी आठ से डिविजिबल है, ये भी डिविजिबल है, हम जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे, तो फालतू का रिस्क नहीं लेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो क्यू का मान हमारा आठ निकल के आ गया, आठ निकल कर आ गया तो भाई यहाँ क्या करेंगे, तो एक एक पी हो गया, फिर नौ हो गया, फिर आठ हो गया, चार हो गया। ये संख्या हमें किससे कटने मांगता है बताना जरा, तो बोलोगे सर ये संख्या जो है ना यहाँ पर तीन से कटना चाहिए, ये खत्म, ये खत्म मेरे भाई पाँच, पाँच में कितना जोड़ोगे कि तुम्हारा जो है यहाँ पर तीन से कट जाए। सबसे पहली बात बड़ी से बड़ी संख्या, तो उल्टा गिनती चलो, पाँच प्लस नौ चौदह कटता है, पाँच प्लस आठ तेरह कटता है, पाँच प्लस सात बारह कटता है, यानी इसका मान सात होगा। ये सात है और ये आठ है, आंसर कितना होगा छप्पन। समझ गए? तो उल्टी गिनती जानी है ना यार, बड़ी से बड़ी संख्या अपने को लेनी है, तो ऐसे हम लेते हैं यहाँ पे।
चलो आ जाओ, ठीक है। इलेक्शन के नाम पर इज्जत बचा ली इन्होंने, कुछ क्वेश्चन देके परसेंटेज का, बाकी इसमें भी कोई दम था नहीं। पढ़िए यहाँ पर क्या बोला गया, Hari Kamal and Lalit contested an election in which 6050 vote were polled and none of the vote are invalid. Kamal got 42% of the vote more than the total vote obtained by Hari and Lalit together. If Lalit obtained only 8% of the total vote polled, find the number of vote obtained by Hari. ठीक है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो 100, 142, 242 से अगर हम काटेंगे तो 242 का तुम्हारा 25 बार में जाएगा, 2500 हो गया। ठीक है, चलो आ जाओ, यहाँ पर देख लो, पूरा कहानी बता देते हैं। तीन लोग हैं, हरी, कमल और ललित। यहाँ पे क्या क्वेश्चन में बोला गया, कमल को हरी और ललित के द्वारा प्राप्त वोटों में से बयालीस अधिक मिलते हैं। कमल को एक साइड रखो और हरी और ललित को एक साइड रखो, इनके द्वारा प्राप्त वोटों में से कितना ज़्यादा मिलता है, तो बयालीस ज़्यादा। मैं कहता हूँ ये सौ यूनिट है, तो ये अपने आप में कितना हो जाएगा, एक सौ बयालीस यूनिट हो जाएगा मेरे भाई। इस हिसाब से मेरे पास टोटल वोट कितने हो जाएंगे, तो दो सौ बयालीस। समझ में आ रहा है बार भाई? क्वेश्चन में बोला गया कि इनसे बयालीस यूनिट ज़्यादा इसको मिला है, यानी कितना मिला, तो एक सौ बयालीस। अगर ये सौ यूनिट है तो ये एक सौ बयालीस, यानी टोटल वोट मेरे कितने हो गए, दो सौ बयालीस। तो मैंने वही बात कहा, क्वेश्चन में दिया गया कि टोटल वोट 6050 है और मैं कहता हूं कि टोटल वोट यहां पर 242 यूनिट है, तो 242 यूनिट्स का जो मान है ना वो हमारा बराबर है किसके, इसके। अगर हम काटेंगे भाई तो यहाँ पर ये कितनी बार में कटेगा, तो लगभग तुम्हारा 25 बार में, यानी एक यूनिट का मान कितना होगा 25, और अगर एक यूनिट का मान 25 होगा तो 100 यूनिट का मान कितना 2500, यानी ये दो लोगों को मिलाकर जो वोट मिला है वो 2500 मिला है। ठीक है, अब क्वेश्चन में क्या बोला है, यदि ललित को डाले गए कुल वोटों में से केवल आठ परसेंट वोट प्राप्त हुए, ललित को मेरे भाई कुल वोटों का आठ परसेंट, ये हमारा 6050 का कितना आठ परसेंट, तो 6050 का मेरे भाई आठ परसेंट आप यहाँ निकाल लो, आपको बहुत अच्छे तरीके पता चल जाएगा। ये चार खत्म हो गया मेरे भाई, आठ छः अड़तालीस, यहाँ पे चार सौ चौरासी हमारा कितना हो गया, चार सौ चौरासी, यानी इसमें ललित को कितना मिला है, तो फोर एटी फोर मिला है। तो बोला गया इसको कितना मिलेगा, पच्चीस सौ में से चार सौ चौरासी घटा तो दो हज़ार सोलह, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर। तो सिंपल था कि इससे बयालीस ज़्यादा मिला, एक सौ बयालीस, ये हमारा जो मान है दो सौ बयालीस का है, तो एक का मान पच्चीस, एक का मान पच्चीस, तो पच्चीस सौ। ये भाई को जो हमें मिला है वो कुल वोटों का कितना परसेंट मिला है, तो अगर हम बात करेंगे तो मेरे भाई कुल वोटों का यहाँ पर आठ परसेंट, इसका आठ परसेंट चार सौ चौरासी, पच्चीस सौ में से चार सौ चौरासी घटाएंगे दो हज़ार सोलह आएगा। ठीक है, अब ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है यार, देखो कुछ भी नहीं है इसमें, सारा रूट का खेल है। ठीक है, दुनिया इसको अलग अलग मानती है, मैं कहता हूँ एक ही साथ इसको लेके चलो ना यार, प्यार मोहब्बत से सब एक घर में रहेंगे, किसी को कोई कष्ट है बताओ, कष्ट ही नहीं होगा। अब दूर दूर रहोगे तो ज़्यादा दिक्कत होगा यार। इसको मेरे भाई क्यों लेते हो, सबको एक ही छत के अंदर ले लो ना, अलग अलग रूट क्यों लेते हो। इसका दशमलव के बाद दो, इसके दशमलव के बाद दो को खत्म, इसका खत्म, इसका खत्म मेरे भाई, तो बस खेल खत्म हो गया।
अब यहाँ पर देखोगे सही से तो तुम्हें ये संख्या किससे कटते दिख रही है, क्या कोई ग्यारह ग्यारह की कहानी है, ग्यारह का बाईस, यहाँ पर बिल्कुल मेरे भाई ग्यारह से कट रहा है, तो ग्यारह से कट रहा है यानी ग्यारह बचेगा बाकी कट जाएंगे। तो ग्यारह काटेगा कितनी बार में, दो बार में बाईस और चार बार में, यानी चौबीस से कटेगा, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> जो है ग्यारह का दो गुना बाईस हो गया और तुम्हारा चौवालीस मेरे भाई चार बार में। चलिए आइए देखते हैं यहाँ पर। तो अब हम इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे, देखो पहले चार से ही काट लो, चार से काटोगे तो कितनी बार में कटेगा भाई, तो चार से काटोगे ये तुम्हारा इकतीस बार में, और चार से काटोगे तो चार से छः बार में चौबीस, और चार से छः बार में चौबीस। उसी तरीके से अगर आप इसे काटोगे तो इसे भी काटोगे तो ये आपका कितनी बार में कटेगा, नौ से मेरे भाई कितनी बार में, इकतीस बार में, और नौ से हमारा कितनी बार में सिक्सटी सिक्स, यानी इकतीस बटे सिक्सटी सिक्स इंटू इकतीस बटे सिक्सटी सिक्स, यानी इकतीस बटे सिक्सटी सिक्स का क्या हो जाएगा, तो बोलोगे इकतीस बटे सिक्सटी सिक्स का हमारा स्क्वायर, और यहाँ पर है रूट, स्क्वायर रूट से खत्म, इकतीस बटे सिक्सटी सिक्स कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। तो कुछ था नहीं, ये भी सवाल बढ़िया ही था, दिमाग लगाना था, बस ये बात है। ये बढ़िया सवाल है, मज़ेदार है, और इसको उड़ा के फेंका जाएगा, कैसे फेंका जाएगा एकदम देखो यहाँ पे, ठीक है। पार्टनरशिप का सवाल है, हमेशा पार्टनरशिप में, इनफैक्ट आज शाम वाला हमारा चैंपियंस बैच था, उसमें भी शाम को एक ही बात सिखा रहे थे बच्चों को कि पार्टनरशिप जितना मुश्किल दिखता है होता ही इतना आसान है। अब ये कैसे होगा पहले पढ़ो। दो मित्र ए और बी ने यहाँ पर एक लाख पचास हज़ार रुपये और दो लाख पचास हज़ार का निवेश करके व्यवसाय शुरू किया। वे अपनी अपनी आय को मेरे अपनी आय को अपने निवेश के समान अनुपात में वितरित करने के लिए सहमत हो गए। एक वर्ष के बाद अर्जित लाभ जो कि हमारा लगभग यहाँ पर छः लाख था, उसमें से अपने संबंधित लाभ में पचास हज़ार जोड़कर एक अलग परियोजना में निवेश किया, ठीक है। यदि इस परियोजना में चार लाख बीस हज़ार की आय हुई है तो अर्जित लाभ में ए का हिस्सा हमारा कितना होगा। भाई देखो क्वेश्चन में यहाँ पर यह था, एक महानुभाव ए है, दूसरे महानुभाव बी है। ए डेढ़ लाख रुपया लगाते हैं, ढाई लाख रुपया लगाते हैं। समझौता इस प्रकार से करते हैं, जो जिस अनुपात में पैसा लगाएगा उसको उतने का प्रॉफिट होगा। जब ये लोग बिजनेस में इन्वेस्ट किए, मानो ये लोग पोल्ट्री फार्म खोलें, बढ़िया मुर्गा पालेंगे, मुर्गी पालेंगे, अंडे आएंगे, फिर और पता नहीं क्या क्या करेंगे और करोड़पति बन जाएंगे। बड़ा प्यारा सपना देखा इन्होंने, बिजनेस भी अच्छा खासा गया और प्रॉफिट कितने का हुआ, एक साल के बाद छः लाख का प्रॉफिट हो गया। बांट लिया इन लोगों ने आपस आपस में जितना इनको बांटना था। फिर वो छः लाख के प्रॉफिट हो गया। अब उसके बाद क्या बोला, उनमें से प्रत्येक ने अपने संबंधित लाभ पचास हजार जोड़कर एक अलग परियोजना में निवेशित किया। अब जो मेरे भाई पैसा आया, ठीक है, after an year the profit earned was इतना, each of them added fifty thousand to their respective profit. अब वो इन्वेस्टमेंट निकाल लिए भैया, बोले नहीं वो बिजनेस मेरा चल रहा है उसको हम नहीं छेड़ेंगे, उसका जो प्रॉफिट आया है ना उस पर्टिकुलर प्रॉफिट में मैं पचास हज़ार और लगा देता हूँ। जैसे मानो मैंने ये कंपनी स्टार्ट की, मैं और आप मिलकर स्टार्ट किए, हमारा ये बढ़िया चल रहा है, इसका प्रॉफिट आता है, उसके प्रॉफिट से हम किसी दूसरे बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए बात करते हैं, तो इस प्रॉफिट में पचास पचास हज़ार रुपये और मिला लेते हैं, एक दूसरा बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं। अब दूसरा बिजनेस स्टार्ट किए, उसमें हमको हो गया चार लाख बीस हज़ार का प्रॉफिट, उसमें मेरे भाई ए को कितना मिलेगा। तो यार देखो पार्टनरशिप में कभी भी सवालों को करना है ना, ये जीरो बड़ा परेशान करते हैं, इनको काट दिया करो, और जीरो क्या इनफैक्ट जितना रेशियो ले सकते हो उतना ले लो, ठीक है।
बिजनेस बी को तुम मत छेड़ना, बी वाले बिजनेस को मत छेड़ना, बाकी यहाँ ए तक जितना कॉमन ले सकते हो काटो। ए में यहाँ पर ये चार जीरो खत्म, ठीक है, ये भाई के चार जीरो खत्म, उसके बाद यहाँ पर तुम्हारे जो है वो चार जीरो खत्म यहाँ पे, ठीक है, पचास हज़ार जोड़ दिए ना, इसके भी चार जीरो उड़ा दो भाई, देखेंगे ना बाद में यार, काट दो बस, बात खत्म, काटना है। और हम क्या काट सकते हैं, और हम देखो यहाँ पे पाँच से काटो कितनी बार में, तीन बार में, पाँच से काटो कितनी बार में, पाँच बार में, पाँच से और काटो कितनी बार में, बारह बार में, पाँच से काटो कितनी बार में, एक बार में। यानी इन लोगों ने निवेश मेरे भाई किस इन्वेस्टमेंट में मतलब निवेश किया था किस अनुपात में, तो तीन अनुपात पाँच में यहाँ पे, ठीक है। इस अनुपात में निवेश किया तो पैसा भी इनको इसी अनुपात में मिला होगा। अब मानो इनको बारह रुपया का प्रॉफिट हुआ, कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ, बारह रुपए का। उस बारह रुपए के प्रॉफिट में यहाँ ये किस रेशियो में बांटेंगे, आठ। यानी हम ये बोलेंगे सर ये आठ यूनिट जो है हमारा, ये आठ यूनिट हमारा बारह रुपए के बराबर है। तो यहाँ पर हर यूनिट अपने आप का डेढ़ गुना है भाई, हर यूनिट डेढ़ रुपए के बराबर है, हर यूनिट डेढ़ रुपए के बराबर है, तो इस व्यक्ति को प्रॉफिट कितना मिला होगा, तो बोलोगे साढ़े चार रुपए। और इसको कितना मिला होगा मेरे भाई, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर यानी साढ़े सात रुपए। इतने इतने का प्रॉफिट इनके पास आया होगा, है ना। चलिए तो इसमें मेरे भाई यहाँ पर एक जोड़ दो और यहाँ पर एक जोड़ दो, तो तुम्हारा ये हो जाएगा साढ़े पाँच और ये हो जाएगा तुम्हारा साढ़े आठ। यहाँ पे दशमलव दशमलव खत्म, पाँच से ग्यारह बार में, पाँच से सत्रह बार में। बोलोगे सर ये क्या किए, हम आपको समझा देंगे तरीके से हम क्या किए। अब यहाँ पर कितना है, तो चार लाख बीस हज़ार रुपये हमारे पास हैं और चार लाख बीस हज़ार हमारा कितने का मान है, तो अट्ठाईस का मान है। मुझे पता किसका करना है, तो ग्यारह का मान मुझे पता करना है। ग्यारह का मल्टीपल पर भी टिक कर सकते थे यहाँ पे, जैसे ग्यारह का मल्टीपल अगर टिक करते तो तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी निकल के आता, यही ग्यारह का मल्टीपल है, बाकी सॉल्व कर लो कोई दिक्कत नहीं। अट्ठाईस से कितनी बार में, एक बार में अट्ठाईस, एक सौ चालीस मेरे भाई पाँच बार में, पंद्रह ग्यारह एक सौ पैंसठ, कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई यहाँ पर, तो ये तुम्हारा ऑप्शन है। बोलोगे सर क्या किया, नहीं समझ में आया, हम समझाते हैं। देखो भाई पहली बात, ये लोग निवेश किस अनुपात में किए थे, तीन और पाँच के अनुपात में। तो यहाँ पर तुम किस रेशियो में निवेश करोगे, तो तीन और पाँच में रेशियो में निवेश करोगे, पैसा भी तुमको इसी अनुपात में मिलेगा। तो आठ यूनिट मेरे भाई बारह रुपया, ये रुपये हो गया, ये रुपये हो गया यहाँ पे, समझ रहे हो मेरी बात को, ये इन्वेस्टमेंट कर चुका है ये रुपये। आठ यूनिट बारह रुपये के बराबर, एक यूनिट डेढ़ रुपये के बराबर, तो यानी इसको इतना रुपया प्रॉफिट मिला, इसको इतना रुपया प्रॉफिट मिला। उसके बाद मेरे भाई पचास हज़ार और लगाया, तो साठ हज़ार के लिए मेरे भाई बारह रुपये, तो पचास हज़ार के लिए एक रुपये, तो एक रुपया एक रुपया, यानी इतना इतना रुपया का भी इनका इन्वेस्टमेंट हो गया। अब ये इनका इन्वेस्टमेंट का रेशियो हो गया, तो यानी ये ग्यारह अनुपात सत्रह, और ये इनका इन्वेस्टमेंट का रेशियो है, तो यही इनका प्रॉफिट का भी रेशियो है, तो ग्यारह अनुपात सत्रह के अनुपात में प्रॉफिट मिलेगा। जो मिला वो अट्ठाईस का मान है, ग्यारह का मान पता करना है, खेल खत्म यहाँ पे। <clears throat> ठीक है, आ जाओ चलो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं क्या बोला गया, पढ़ो। बोला गया one chord of a circle is given as 20.5 then the radius of the circle will be. भाई मेरे भाई कॉर्ड जो है यहाँ पर क्या दिया गया है, तो कॉर्ड बोला गया 20.5। तो सबसे पहली बात जैसे ये कॉर्ड होती है तो रेडियस क्या होता है हमेशा मेरे भाई, ये कॉर्ड के आधे से हमेशा ज़्यादा होता है, आप ये कह सकते हो। तो एक कॉर्ड अगर 20.5 है तो मेरे भाई रेडियस कितना होगा, तो उसके आधे से ज़्यादा, यानी उसका आधा कितना होगा 10.25, या तो मेरे भाई 10.25 के बराबर या फिर उसके ज़्यादा यहाँ पे। अब बोलोगे सर बराबर काहे बनेगा, देखो इस केस में हमेशा ज़्यादा बनेगा, और ये वाला जो केस होगा मेरे भाई जब ये डायमीटर पूरा का पूरा, यही वो सबसे बड़ी कॉर्ड है, तो यही वो सबसे बड़ी कॉर्ड है, तो ये पूरी कॉर्ड तुम्हारी कितने की 20.5 की, तो रेडियस हमारा कितना होगा उसके आधे के बराबर। यानी अगर वो कॉर्ड, अगर वो जीवा सबसे बड़ी जीवा होती है, मतलब वो डायमीटर का काम करती है, तो रेडियस सीधा उसका आधा हो जाएगा, और अगर वो मेरे भाई यहाँ पर छोटी कॉर्ड का काम करती है तो रेडियस इससे बड़ा होगा। यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो हर कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा यहाँ पे। अब ये देखो लास्ट टाइम में स्टैटिस्टिक्स पढ़ाते वक्त सिर्फ एक ही बात बोले थे भाई, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला पन्ने में लिख के स्टडी टेबल पे सामने चिपका देना, और मेरे भाई उसको कई बार पढ़ना, सुबह शाम पढ़ना, बार बार पढ़ना मेरे भाई, और सीधा सीधा मोड का फॉर्मूला पूछ दिया। टेबल नहीं दिया आपको यहाँ पे, कहीं पर भी टेबल का जिक्र ही नहीं किया, सीधा सीधा फॉर्मूला पूछ दिया। जिसको फॉर्मूला आता है वो बनाएगा और जिसको नहीं आता वो नहीं बनाएगा। अगर हम यहाँ दिखाते हैं तो यहाँ देखिए सवालों में हमने आपको मेरे भाई मोड पढ़ाया, और हमने यहाँ पर देखिए the mode of the given group frequency distribution, ये पूरा मोड का फॉर्मूला हमने बैच में पढ़ाया था, ठीक है। क्योंकि मैंने इस बार कहा भी था यार कि जो स्टैटिस्टिक्स हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, जो मैं आप लोग को करा रहा हूँ ना, वो नेक्स्ट लेवल की मेरे भाई करा रहा हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट लेवल का जो कंटेंट है, हर एक पॉइंट हर एक तरीके से, मीन हो गया, स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, वेरिएंस हो गया, ठीक है, सारे पॉइंट्स हमने आपको करा दिए हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो जैसे ये क्या होता है समझाते रहें, कभी भी मोड निकालना है तो जिस फ्रिक्वेंसी का निकालना है वो एफ होता है मेरे भाई। मेरा अपना तरीका है देखो लिखने का, एफ और एफ नॉट में मैं बिलीव नहीं करता हूँ, मैं ऐसे मानता हूँ। जिसमें मुझे निकालना है वो एफ हो गया, इसके लोअर मेरे भाई लिमिट यहाँ पर एल हो गई, ठीक है, ऊपर वाला मेरे भाई एफ वन और नीचे वाला हमारा एफ टू हो गया। तो ये हमारा फॉर्मूला होता है कि sir L plus F minus F one divided by two F minus F one minus F two into height. Height का मतलब यहाँ पर इनके बीच में जो गैप है वो हो गया। ये सीधा सीधा हमारा मोड निकालने का फॉर्मूला होता है। अगर हम इस क्वेश्चन में देखें तो बोला गया a set of data represented in form of a frequency distribution and, ठीक है, frequency has a mode of इतना। तो मेरे भाई यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का मोड मतलब एफ का मान हमारा कितना हो गया मेरी नज़रों में, तो एफ का मान यहाँ पर 48.5 हो गया। फिर बोला गया lower boundary of modal class, यानी एल का मान हमारा कितना हो गया तो 46.5 हो गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं the frequency of modal class, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन में बोला गया set of data presented in form of frequency distribution class interval in the respective frequency as a mode of 48.5, lower boundary जो है वो 46.5 है, frequency of modal class was इतना, frequency of the class interval just preceding the modal class was 32 and frequency of class interval just successive. यहाँ पर F1 का मान हमारा कितना हो जाएगा, तो F1 का जो मान है वो हमारा 32 हो जाएगा। F2 का जो मान है मेरे भाई वो हमारा कितना हो जाएगा, तो F2 का जो मान है वो हमारा 25 हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन में बोला गया फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा, तो मेरे भाई यहाँ पर फ्रीक्वेंसी हो जाएगी और set of data form of इतना, ठीक है, and the respective frequency is a mode, ये हमारा मोड का मान है। देखिए तो सारी बातें हम आपको दोबारा देखिए, ये हमारा किसका मान हो गया, तो ये हमारा मोड का मान हो गया। क्वेश्चन में सही तरीके से पढ़ लीजिए। तो बोला गया यहाँ पर कि मोड की वैल्यू कितनी है, साढ़े अड़तालीस है, लोअर वैल्यू कितनी है तो साढ़े छियालीस है, तो लोअर वैल्यू साढ़े छियालीस लिख दी, ठीक है। उसके बाद frequency of modal class is thirty four, तो मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी जिसमें वो लाई करता है वो 34 है, उसके नीचे वाला 32 है, उसके ऊपर वाला मेरे भाई 25 है। यहाँ पर यही बोला गया है the frequency of class interval just preceding, preceding का मतलब पहले वाला 32 है और बाद वाला मेरे भाई 25 है। तो क्वेश्चन में विड्थ बोला गया, विड्थ का मतलब यहाँ पर हाइट का मान पूछा गया। अभी फॉर्मूला आपको बताए थे और फॉर्मूला क्या बताए थे, मोड बराबर लोअर लिमिट प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो बोलोगे sir F minus F one और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, two F minus F one minus F two और इंटू कितना हो जाएगा सर, हाइट हो जाएगा। मोड की वैल्यू हमारी कितनी है, तो साढ़े अड़तालीस है यहाँ पे। लोअर लिमिट की वैल्यू हमारी कितनी है, तो साढ़े छियालीस है यहाँ पे, ठीक है। एफ माइनस एफ वन की अगर हम बात करते हैं तो चौंतीस में से बत्तीस चला गया तो मेरे भाई यहाँ पर दो होगा, ठीक है। यहाँ चौंतीस का दोगुना हमारा कितना हो जाएगा, अड़सठ, और दोनों को मेरे भाई निकाल दो, तो दोनों को निकाल दो तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन यहाँ निकल जाएगा भाई, ठीक है। इंटू हम क्या करेंगे तो हाइट करेंगे, हाइटें तो नहीं पता है तो इसको एज इट इज़ रहने दो। साढ़े अड़तालीस से साढ़े छियालीस यानी दो हो जाएगा, और ये हमारा कितना हो जाएगा, दो इंटू ये हमारा किसकी वैल्यू है मेरे भाई, ग्यारह इंटू कितने के, एच के। दो से दो खत्म, हाइट का मान कितना हो जाएगा ग्यारह। तो शायद ही कोई ऐसा पॉइंट था जो शायद मैंने मेंस बैच में ना पढ़ाया हो। लगभग हर एक बात हमने पढ़ाया यार, हर एक पॉइंट हमने आपको समझाया, हर एक पॉइंट हमने आपके लिए क्लियर कर रखा है। कोई ऐसा पॉइंट था ही नहीं, कोई ऐसा क्वेश्चन था ही नहीं कि हमने ना पढ़ाया हो। मैं रिलेवेंट क्वेश्चंस पढ़ाने में बिलीव नहीं करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि आप बच्चे को ऑथेंटिक कंटेंट दीजिए और उसकी कई बार प्रैक्टिस करवाइए, ठीक है। आपका डेटा कैलकुलेटिव हो सकता है, बट कंसेप्ट के मामले में कोई भी ऐसा क्वेश्चन आपके मेंस में नहीं था जो हमने आपके बैच में नहीं करवाया था। हर एक सवाल हमने करवाया था, ठीक है। और एज इट इज़ हमारा क्वेश्चन उठकर आया, आप अपने शीट से मिला सकते हैं, एक एक सवाल आप मिला सकते हैं, आपको दिख जाएगा वहाँ पे।
चलो भाई तो इस वाले सवाल को देखते हैं, इस वाले सवाल को समझते हैं, कुछ भी नहीं है यार। जब देखो यहाँ पर ये ब्रैकेट लगा हुआ है, तो यहाँ पर जब ये ब्रैकेट लगा हुआ है ना, तो बाहर वाले को तो हम ऐसे ही जोड़ सकते हैं यार, इसमें तो कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है। तो आठ का नौ गुना मेरे भाई और सत्ताईस का दो गुना, चौवन और नौ हमारा हो जाएगा तिरसठ बटे कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। यहाँ पे सिंपल सी बात है कि सर ये इसका नौ गुना कर दिया और इसका दो गुना, तो चौवन प्लस नौ हमारा तिरसठ बटे बहत्तर। बाकी भैया अब तुम जोड़ो, यहाँ पर प्लस करो, जो करना है वो करो, वन अपॉइंट सिक्स हो जाएगा भाई। ये मल्टीप्लाई में बदलोगे तो ये तुम्हारा पच्चीस हो जाएगा, ये तुम्हारा चौबीस हो जाएगा और ये मल्टीप्लाई में बदल जाएगा। नौ से चार बार में, नौ से पाँच बार में, पाँच से तुम्हारा पाँच बार में और चार से भाई छः बार में, तो ये पाँच बटे छः को एक बटे छः से गुना करोगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर ऐसे गुना कर लो भाई, ठीक है। उसके बाद माइनस, और यहाँ पर क्या होगा तो चौबीस बटे पैंतालीस है, मल्टीप्लाई करोगे तो पैंतालीस तुम्हारा ऊपर चला जाएगा और चौबीस मेरे भाई यहाँ पर तुम्हारा नीचे चला आएगा, ठीक है। पंद्रह से अगर हम काटते हैं तो भाई तीन बार में, तीन से काटेंगे तो सात बार में, सात से काटेंगे दो बार में, चौबीस चौबीस खत्म, ये हमारा आ जाएगा मेरे भाई यहाँ पर एक आ जाएगा। और कुछ बचेगा तो बोलोगे नहीं सर नहीं बचेगा। नौ से सात बार में, नौ से आठ बार में, तो मेरे भाई सात अपॉन आठ हो गया यहाँ पर, ठीक है। प्लस हमारा कितना हो जाएगा तो बोलेंगे सर पाँच माइनस, देखो यहाँ पे सारे के सारे यहाँ पर एक साथ रख लो ना, पाँच बटे छत्तीस माइनस हमारा एक हो जाएगा। अगर हम देखते हैं तो वही बात है, बहत्तर हो जाएगा यहाँ पे, आठ का नौ गुना तो फिर से तुम्हारा तिरसठ लेना पड़ेगा, यहाँ दस लेना पड़ेगा, बहत्तर लेना पड़ेगा। तिहत्तर में से गया तो एक बटे बहत्तर हमारा कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव पेपर था आप यूँ कह सकते हैं, बट अपनी रफ्तार को भी ज़्यादा मेंटेन करके चलना था। अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या बोला गया पढ़ो। दस हज़ार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज चार हज़ार छः सौ इकतालीस है। यदि चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से दिया गया तो मूलधन कितने वर्षों के लिए होगा, दो साल बाद खत्म। बोलोगे सर कैसे, यहाँ पर देखो दस हज़ार पे मेरे भाई ये ब्याज बना है, ये तुम्हारा पैसा है और ये तुम्हारा ब्याज है, ये पता है ना कितना होता है, forty six point four one होता है भाई, ठीक है। क्योंकि जो तुम्हारा ब्याज है वो प्रिंसिपल का कितना परसेंट है, तो 46.41, यानी मेरे भाई अच्छे से पता है, ये तो सबसे बेसिक सा एग्जांपल होता है, ठीक है। 10% का दो साल मेरे भाई 21% हो गया, 10% का तीन साल तैंतीस पॉइंट एक, दस परसेंट का चार साल forty six point four one। बच्चे को तो पहली क्लास में मैं याद करवाता हूँ कंपाउंड इंटरेस्ट के, ठीक है। तो ये हमारा प्रिंसिपल हमारा इतना था। उसके बाद हमसे बोल दिया गया कि ब्याज तुम्हारा जो है चार हज़ार छः सौ इकतालीस है, यानी लगभग ये हमारा इसका कितना परसेंट है, तो forty six point four one percent वाली बात हो गई भाई। अब ये इतना परसेंट है, उसके बाद हमें जो रेट दे रखा है वो हमें बोल रखा है बीस परसेंट। बट मजे की बात बताऊं, क्वेश्चन में बोला गया है यहाँ पर कि for how many year the sum was in, यहाँ पर कंपाउंड इंटरेस्ट हाफ ईयरली है। हाफ ईयरली के केस में देखो ये तुम्हारा 46.41 का ब्याज आया है, ये कैसे निर्माण होता है, तो मेरे भाई टेन परसेंट के हिसाब से चार साल में मेरे भाई निर्माण होता है। दस परसेंट का चार साल का सक्सेसिव इसको इतना बनाता है।
अब मेरे भाई मेरी बात को समझना, हमारा रेट ये दिया गया है, लेकिन ये रेट ये कैसे बन गया, तो ये रेट हाफ ईयरली पर, क्वेश्चन में बोला है हाफ ईयरली है, तो हाफ ईयरली में रेट हमारा क्या होता है, आधा, और समय मेरे भाई क्या होता है, डबल, तो इसका आधा इतना है, किस संख्या का ये डबल चार है, तो मेरे भाई दो का डबल चार है, इसलिए मैंने क्या बोला है, दो बोला है कि यदि पहले रेट 20 परसेंट और समय दो साल रहा होगा तो 20 का आधा 10 हुआ होगा, दो का डबल चार हुआ होगा और इसका सक्सेसिव इतना मिलकर बनाया होगा, इसलिए समय हमारा कितना होगा, तो दो साल होगा। आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं क्या बोला गया। यार ये क्वेश्चन जीवन में जब जब बच्चे को पढ़ाता हूँ ना, एक ही बात बताता हूँ, तुम सब भूल जाना, उसको भूल जाना, उसके दिए कस्में भूल जाना, उसके वादे भूल जाना, दुनिया की हर चीज़ भूल जाना मेरे भाई, लेकिन ये फॉर्मूला तुम मत भूलना, याद है। और मैं बार बार बोलता हूँ कि ये सवाल ऐसी है जिसकी आत्मा भटक रही है। क्वेश्चन पढ़िए, एक व्यापारी अपने माल का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक अंकित करता है, वह अपना माल अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देके बेचता है, उसका लाभ प्रतिशत हमारा कितना है ये बता दीजिए। हमने कहा यार जब भी तुम्हारा डिस्कशन चार चीज़ों को लेकर बने, एम पी अपॉन सी पी बराबर ये वाला फॉर्मूला तुम ध्यान रखना, हंड्रेड प्लस माइनस प्रॉफिट या loss divided by hundred minus discount. अगर मेरे भाई क्वेश्चन में देखेंगे तो बोला गया क्रय मूल्य से कितना परसेंट ज़्यादा अंकित मूल्य है, तो बयालीस, यानी अगर हम बात करते हैं ये हमारा सौ है तो ये हमारा एक सौ बयालीस है भाई, ठीक है। क्वेश्चन में परसेंटेज प्रॉफिट बोला है तो चलिए मान लेते हैं हंड्रेड प्लस एक्स हो गया। डिस्काउंट हमारा कितने का है, पंद्रह का है, सौ में से पंद्रह पिचासी। भाई देखो गेम, बच्चे जो होते हैं ना बेसिक, ठीक है, बिगनर, वो क्या करते हैं, वो भैया इसको पाँच से सत्रह बार में, पाँच से बीस बार में और दुनिया के सारे रंग तमाशा नौटंकी करेंगे। अरे यार ये देख लो ना भाई, ये कितना कम हो गया, पंद्रह परसेंट कम हो गया यार, ये ये कितना कम हो गया, पंद्रह परसेंट, तो इसमें पंद्रह परसेंट की कमी कर दो, इसका पंद्रह परसेंट कितना होगा, दस परसेंट चौदह दशमलव दो और पाँच परसेंट यहाँ पर सात दशमलव एक, इक्कीस दशमलव तीन, इसमें से मेरे भाई इक्कीस दशमलव तीन करोगे यार, इक्कीस ही काट लो ना यार, इसमें से पॉइंट तीन को गोली मारो, इसमें से इक्कीस काटो तुम्हारा कितना आएगा, तो वन फोर्टी टू में से मेरे भाई तुम यहाँ पर इक्कीस काट लो, तुम्हारा कितना आ जाएगा, तो बोलोगे सर <clears throat> लगभग हमारा कितने के करीब में, चौदह और सात इक्कीस काट लिए तो यह सर एक सौ इक्कीस के करीब में आएगा। एक सौ इक्कीस का मतलब सौ में कितना जोड़ोगे, तो सौ में मेरे भाई इक्कीस जोड़ोगे, प्रॉफिट तुम्हारा कितने का, ट्वेंटी वन परसेंट। खेल खत्म यहाँ पे। चलिए आइए तो क्वेश्चन नंबर तीस पर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर तीस मेरे भाई पढ़ते हैं क्या बोला गया है। यदि अट्ठाईस सौ रुपये पर दस परसेंट की वार्षिक दर से तीन वर्षों में प्राप्त हमारा साधारण ब्याज एक्स है और बासठ सौ पर चौदह परसेंट की दर से प्राप्त हमारा साधारण ब्याज इतना है तो एक्स अपॉन वाई का मान कितना होगा। तो मैंने कहा यार ये पैसा है, इस पैसे पर दस परसेंट के दर से तीन वर्षों में हमें ब्याज कितना प्राप्त होगा, तो हम बोलेंगे सर देखो जो ब्याज होगा ना इस संख्या का दस इंटू तीन तीस परसेंट है यहाँ पे, तो इसका मेरे भाई तीस परसेंट यहाँ पर, तो इसका एक परसेंट अट्ठाईस है, तो तीस परसेंट कितना होगा, तो अट्ठाईस का तीस यानी आठ सौ चालीस का ब्याज मिलेगा, ठीक है।
उसके बाद बोला गया है इस पैसे पर चौदह परसेंट के हिसाब से इतने का ब्याज मिलता है। तो मैं यहाँ पर बोलता हूँ इस पर मेरे भाई एक साल का ब्याज कितना होगा, इसका एक परसेंट बासठ, तो चौदह परसेंट कितना होगा, तो बोलोगे सर एक परसेंट बासठ है तो चौदह परसेंट हमारा इतना होगा। ये हमारा एक साल का ब्याज, एक साल के ब्याज को वाई से गुना करेंगे तो टोटल ब्याज हमारा सत्रह सौ छत्तीस निकल के चला आएगा। बासठ से मेरे भाई सीधा सीधा, या पहले चौदह से काट लो, चौदह से काटोगे एक बार में तैंतीस, दो बार में और चौदह चौके छप्पन, बासठ से मेरे भाई दो बार में वाई का मान दो, तो क्वेश्चन में एक्स अपॉन वाई बोला है, यानी आठ सौ चालीस बट्टे में दो, यानी कितना हो जाएगा चार सौ बीस हमारा correct answer option number C का होना प्यार है। ठीक है, तो ये मेरे भाई पूरा का पूरा आपका हो जाता है मेंस का पूरा डिस्कशन खत्म। और साथ में मेरे भाई सबसे बड़ी बात हम आपको एक बात बोल दें, तो अभी आप लोगों का cgl mains का जो आप लोगों का आंसर किया है, तो उसके लिए मैं कमेंट बॉक्स में गूगल पे, गूगल फॉर्म का जो है वो लिंक पिन कर देता हूँ, आप उसे भर लीजिएगा। कितने मार्क्स आए मैटर नहीं करता है, इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर यह है कि आप लोगों ने पेपर दिया, आप लोगों ने अपनी परफॉर्मेंस की, जंग जीतना नहीं जीतना वो बाद की बात हो जाती है। तो मैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दोनों गूगल फॉर्म का लिंक दे दूंगा सर्वे के लिए। ठीक है, जो बच्चे जो हैं दो हज़ार तेईस का मेंस का पेपर दिए हुए हैं वो सर्वे फॉर्म फिलअप कर देंगे और बढ़िया तरीके से सही डेटा भरेंगे यहाँ पे। ठीक है, बाकी उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। देखो हमने अपने एंड से सब कुछ पढ़ाने की कोशिश की, मेंस बैच में हमने सब कुछ पढ़ाया, सारा कंटेंट आपको दिया और क्वेश्चन भी देखा आपने आपका वहीं से आया है। ठीक है, बस बढ़िया से मेहनत करते रहो यार। देखो जीवन में मुझे लगता है यहाँ पर कि मेहनत ही एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को आगे बढ़ा के लेके जाती है। ठीक है, आप कैलकुलेशंस की रोज़ सुबह उठ के प्रैक्टिस करो, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। ठीक है, और बस ये पेपर थोड़ा सा बाकी लेवल के ऊपर में मॉडरेट इसलिए हो गया क्योंकि इनके सभी क्वेश्चंस थोड़े से टाइम टेकिंग थे, थोड़े से अच्छे थे, but out of the box की बात करें तो एक भी question out of the box नहीं था। कभी ऐसा था ही नहीं यहाँ पर जो बच्चा फेज नाइन का, फेज टेन का, फेज इलेवन का, सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल, आईसीआर हो गया, सीआरपीएफ मिनिस्टेरियल का पेपर हो गया, तो ये सारे लगा कर गया, तो उसके लिए क्वेश्चंस कुछ भी नहीं थे, बहुत आसान से क्वेश्चंस थे। ठीक है, मल्टीपल प्रैक्टिस आज के समय नीड है, आवश्यकता है मेरे भाई, नीड ऑफ the our यहाँ पर यह है कि क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस की जाए। और बाकी फिर बोलूँगा, अगर मेंस की मेरे भाई ढंग की तैयारी करनी है, अच्छी तैयारी करनी है, इस किताब को दो बार लगा दो, नैया पार हो जाएगी, बस इतना बोलूँगा। ठीक है, बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ठीक है, बताना यहाँ पर कि क्या रहा, कैसा रहा। ठीक है, बाकी शुभकामना है मेरी तरफ से आपके लिए कि आप बहुत आगे बढ़ो, बहुत कामयाब बनो। बहुत बहुत धन्यवाद भाई। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.